What's up guys, I hope you are well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आप लोग हमेशा ये बात मेरे से सुनते हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो इसमें जो शब्द फैमिली है उसका एक बहुत ही बड़ा मीनिंग होता है, क्योंकि इंसान जो होता है वो बचपन से एक परिवार में रहता है और उसी परिवार में रहते हुए उस पर्टिकुलर जो बच्चे को या फिर उस पर्टिकुलर इंसान को, अगर बच्चे की बात करूं तो बच्चा बड़ा होता है अपने परिवार में अपने माँ बाप को देखकर, जो कि उनकी लाइफ पर बहुत बड़ा इंपैक्ट डालते हैं। अक्सर आप लोगों ने एक चीज फेल की होगी कि एक बच्चा एक ऐसे घर में पैदा होता है जहां पर मारकाट बहुत ज्यादा होती है, तो वो बच्चा जो होता है वो अंदर से कट्टर टाइप का बन जाता है, यानी कि कोई उसके सामने पिट रहा है या फिर उसके सामने कुछ गलत काम हो रहा है तो उसको नॉर्मल लगता है और उसको ये चीज फील होती है कि सोसाइटी में ऐसा ही होता होगा यार, क्योंकि उसकी उसमें कोई गलती नहीं है ना, उसने तो वो चीजें बचपन से ही देखी है। पर लेकिन एक ऐसा बच्चा जो कि एक बहुत ही डिसेंट फैमिली में पैदा हुआ है और स्टार्टिंग से ही सारी चीजें उसको समझाई गई है कि ये गलत है, ऐसा कुछ समाज के अंदर में नहीं होना चाहिए, वो बच्चा आप लोगों को अंदर से कहीं ना कहीं एक समाज के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर मन में रखेगा। उसे कोई भिखारी दिख रहा है या फिर कोई बच्चा दिख रहा है या फिर कोई ऐसा जानवर भी उसको दिख रहा है जो कि सड़कों पर नहीं एक तरीके से कई बार टांग टूटी पड़ी है किसी कुत्ते की, या फिर अभी दो दिन पहले की बात है, मैं सड़क पर जा रहा था तो जैसे नहीं से सड़क पर जैसे गन्ने का रस बेचने वाला होता है तो उसके पास में से एक उसकी जो ठेली के नीचे से एक कबूतर निकल कर आया और कबूतर निकल कर उड़ा और उड़ के वो जो है एक मतलब रोड के बीच में जाके बैठ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही देख रहा था मैं तो उधर से जैसे गाड़ी आ रही थी तो गाड़ी रुकी नहीं, तो मैं जैसे गया तो वहां पे एक रिक्शा वाले ने रोका बेसिकली उसके सामने, और फिर जैसे मैंने उसको उठा के साइड में रखा तो रिक्शा वाला आया, उसने उसमें पानी भी था क्योंकि मेरे पास में उस टाइम पर पानी नहीं था, तो उसने एक बोतल में से पानी निकालकर उसके ऊपर पानी भी डाला। तो इंसान जो है एक तरीके से उसी समाज में रहते हैं और उसमें ही आप लोगों को ये चीजें देखने को मिल जाती है कि एक इंसान उसको देखकर रुक गया, उसके लिए काम कर रहा है और दूसरा इंसान चला गया। पर लेकिन सबसे खतरनाक चीज यहां पर तब देखने को मिलती है जब यहां पर कोई पेरेंट्स यहां पर बच्चों के साथ में कुछ उल्टी सीधी हरकतें करते हैं। अब जब कोई रीजन ना हो, मैंने कोई गलती की है, मेरे पापा ने मुझे मार दिया, मम्मी ने मुझे पीट दिया, समझ में आता है, पीटना भी चाहिए यार थोड़ा सा, अगर गलती की है तो पनिशमेंट मिलना चाहिए, पर लेकिन बिना बात को बच्चे को पीटना, तो यहाँ पर ये एक ऐसी वीडियो है जो उत्तर प्रदेश से वायरल हो रही है और अभी मैं आप लोगों से कई सारी और ऐसी बातें करूंगा जिससे आप लोग समझ पाएंगे। एक तो खैर इलेक्शन के बारे में तो बातें करेंगे, पूरा न्यूज़पेपर भरा पड़ा आज की डेट में, और इसी के साथ में नोटा के बारे में बात करेंगे। और जो ये स्टार्टिंग वाली न्यूज है ना, इससे रिलेटेड मैं आप लोगों से एक न्यूज डिस्कस करूंगा कि हमारे देश के अंदर में आज की डेट में वुमेन को लेकर हमारे देश की कैपिटल कितनी अनसेफ है, ये पर्टिकुलर एक रिपोर्ट छापी गई है और खुद गवर्नमेंट की एजेंसी के द्वारा ये रिपोर्ट छापी गई है।
तो जानेंगे हमारे देश के अंदर में एक एडल्ट्री नाम की चीज होती है, हमारे देश के अंदर में नहीं, मतलब ये एक नॉर्मल एक ऐसी चीज है जिसके बारे में बार बार आप लोगों को चीज देखने को मिलती है। क्या है समझेंगे किस तरीके से हमारे देश के अंदर में क्या क्या चीजें देखने को मिल रही है, तो काफी कुछ जानने को मिलेगी। एक आर्टिकल डिसेबल के बारे में जानेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। हमारे देश के first president of India doctor Rajendra Prasad ji के बारे में समझेंगे, उनका वन थर्टी नाइन्थ बर्थडे अभी सेलिब्रेट किया गया, इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। अभी मोदी जी और म्यांमार के जो लीडर वो मिले थे, उससे रिलेटेड आर्टिकल है, क्योंकि हम लोगों ने अब वहां से अपनी जो आर्मी डिफेंस है उसको निकालने की बात की है। इसी के साथ में डिफेंस एक्वाइजिशन काउंसिल कितनी पावरफुल बॉडी है ये आप लोगों को यहां पर जानने को मिलने वाला है। एक ऐसी टर्म जो आप लोगों ने सुनी तो होगी पर कई बार मतलब समझ में नहीं आता है, यह है कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन। ये क्या है और क्यों इसने इंडिया की बड़ाई की है, इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन upsc में पूछा जा चुका है, अगर आप लोगों ने पुराने पेपर उठाकर देखे होंगे तो अच्छे से हम लोग इसके बारे में समझेंगे। इसी के साथ में एक आर्टिकल होगा यहाँ पर बहुत, बहुत ही इंटरेस्टिंग जो हिस्ट्री के बारे में बात करेगा आप लोगों से, थोड़ा सा इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में आप लोगों से बात करूंगा, कुछ क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करेंगे। अभी यहाँ पर सीआरपीएफ के जवानों को डिप्लॉय कर दिया गया, नॉर्मली सिक्योरिटी थ्रेट के लिए करते हैं, पर यहाँ पर नागार्जुन सागर जो डैम है आंध्र प्रदेश तेलंगाना जिसके लिए फाइट कर रहे हैं, वहां पर दिक्कतें देखने को मिल रही है। जानेंगे कृष्णा रिवर क्या होती है, बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर समझेंगे, आप लोगों को देखने को मिलेगा। अमेजन सुना है ना कि यार घर पर डिलीवरी हो गई, अमेजन के बारे में हम लोग जानते हैं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अमेजन जो है, आवाज नहीं आ रही है क्या सर? हेडफोन ढूंढने के चक्कर में दो मिनट, अच्छा आपका हेडफोन नहीं मिल रहा है, आप लेट हो गए, मुझे लगा मेरा हेडफोन से, मैंने कहा मेरे माइक से आवाज नहीं आ रही है, ठीक ठीक है, सॉरी सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जो इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ पर ये आप लोग समझ सकते हैं, ये एनसीईआरटी क्लास मैंने बताया तो आज से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। इसको जो यहाँ इस लेक्चर से रिलेटेड जो भी बातें हैं उनके बारे में बात कर लो, जो आप लोगों के डाउट हैं कि एनसीईआरटी के लिए, आईबी के बैच के लिए जो कि आज से स्टार्ट हो रहा है, या फिर जो भी आप लोगों की जो चीजें हैं क्या क्या चल रहा है उसके बारे में मैं बाद में आप लोगों को टाइम दूंगा, तो उसके बारे में बात कर लेना प्लीज। आप जैसे यहाँ लेक्चर होता है ना इसमें ही बात किया करो, मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि बाद में टाइम दूंगा, जो एक्स्ट्रा बातें आप लोगों के लिए टॉपिक से रिलेटेड कुछ बातें हो तो आप लोग पूछा करो, ठीक है। सोचो कि आज की डेट में अमेजन आप लोगों के घर पर कोई चीजें डिलीवर करती है, वो अमेजन अब यहाँ पर स्पेस एक्स यानी कि इलोन मस्क की कंपनी के साथ में मिलकर रॉकेट लॉन्च करने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये प्राइवेट पार्टिसिपेशन जो देखने को मिलता है हमारे देश में भी हो जाए तो मजा आ जाए, तो इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भाई साहब गजब तरीके की बारिश देखने को मिल रही है। साइक्लोन के बारे में कुछ ओवरव्यू मैं आप लोगों को दूंगा, क्या क्या है साइक्लोन के बारे में कुछ बेसिक चीजें भी हम लोग यहाँ पर समझेंगे। ये भी एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में आईएमओ, एक इंसान जो है वो पहली बार उसने एग्जाम दिया उसका सिलेक्शन हो गया, दूसरी बार एग्जाम दिया फिर से सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो ऐसा ही है हमारा अब की बार आईएमओ के अंदर में फिर से हम लोग री इलेक्ट हो गए। तो क्या है ये आईएमओ, इसके बारे में तो जानता, जानना बनता है, समझेंगे अच्छे से। इसराइल ने क्या क्या बदतमीजी कर रहा है फिलहाल की डेट में, रुकने के लिए तैयार नहीं है, और जहां पर बोला था यहां पर नीचे चले जाओ, सदर्न गाजा के अंदर, वहां भी बम्बार्डमेंट करना स्टार्ट कर दिया। मुद्दा क्या है समझेंगे, एक चाइनीज बोट फिलीपीन के बारे में जानेंगे और जैसा मैंने वन लाइनर किया था तो चार वन लाइनर भी वीडियो के एंड में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, क्या क्या मुद्दा है और इसके बाद में आप लोगों की वोकेबलरी, यानी कि डिस्कशन बहुत शानदार रहने वाला है और भी बहुत कुछ इसके अंदर में होगा जो हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है। पर लेकिन आप लोगों को टकटकी लगाकर सुनना है, लेक्चर में इतना कुछ होगा, अगर आप लोगों को लग रहा है जो मैंने ये सब कुछ बताया है ये आप लोग अपने आप से कवर कर सकते हैं तो वीडियो को यहीं पर ही बंद कर देना। पर लेकिन अगर लग रहा है कि नहीं यार ये तो मतलब आप लोग बेसिकली वीडियो के साथ में ही कवर करेंगे तो फिर आराम से एंजॉय करना। ये मत देखना कि वीडियो लंबी है छोटी है, मुझे ये बीच में याद मत दिलाना, ये आप लोगों से हाथ जोड़ के मैं प्रार्थना करता हूं, ठीक है, इतना बस मेरे लिए कर देना, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो ये पर्टिकुलर जो वीडियो है जिसके बारे में मैंने बात की, ये वीडियो वायरल हुआ और जब पूछा गया बाप से क्यों मार रहा है तो यहाँ पर ये जो बाप है इसने कोई आंसर नहीं दिया और ना ही कुछ पता चला है। पुलिस में रिपोर्ट हो गई है तो पुलिस कह रही है कि हाँ देखते हैं कि मुद्दा क्या है, तो उसके बारे में कुछ पता चलता है तो जानेंगे। पर लेकिन हम लोग एक ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां पर ये चीजें होती रहती हैं और बहुत कम ऐसे हैं जो कि लोग रुक कर ऐसे इंसान को रोकते हैं। आप लोग सोच के देखो, मान लीजिए इंसान है, ये यहां पर देख रहा है, ये देखकर निकल के चला गया, तो इस तरीके के इंसान की जो ताकत है ना वो बढ़ जाती है। यानी कि ठीक इंसान का चुप रहना गलत इंसान को पावर दे देता है, आप लोग ऐसा बोल सकते हैं। तो समाज में अगर आप लोगों को लग रहा है कहीं पर भी कुछ गलत हो रहा है, मैं ये नहीं कह रहा कि उसके साथ में जाकर आप लोग भिड़ जाओ, पर एटलीस्ट टोक तो सकते हो ना। एक इंसान को टोक देना भी एक उसको ठेस लगती है कि इसने बोल दिया, तो वो थोड़ा सा हेजिटेट करता है। अगर आप लोग उसको टोकते भी नहीं हो ना, ऐसे ही निकल जाते हो आप लोग, फिर एक तरीके से, मतलब टोकने का मतलब ये नहीं है कि एक तरीके से आप लोग बैठ के उसके साथ में झगड़ने लगो, मतलब थोड़ा सा कर दो कि यार ये क्या कर रहे हो, ये गलत चीज है, इतना भी बोल के चले जाओ ना आप कि वो फालतू में कुछ भी बोलता रहे, एक आधा और बोलेगा। क्योंकि पहले कोई इंसान अगर स्टेप उठाता है ऐसा कुछ करने के लिए तो दूसरे इंसान अपने आप आने लगते हैं। जो फर्स्ट टाइम करता है ना वो सबसे ज्यादा पावरफुल माना जाता है, क्योंकि पहली बार लोगों को चीजें करने में हेजिटेशन होती है और वो आप लोगों को हर जगह देखने को मिलता है। तो ये ऐसे इंसिडेंट कई बार देखने को मिलते हैं। तो आप लोग being a responsible citizen of India कुछ भी ऐसा देखने को मिले अपने एंड पे क्या कर सकते हैं, और नहीं तो कुछ यहाँ पर जैसे बहुत सारे नंबर होते हैं हेल्पलाइन के, उन पे कॉल कर दोगे, एक बदतमीज इंसान ऐसी हरकतें हर घटिया कर रहे हैं यहाँ पर सड़क के ऊपर, एक सेकंड लगेगी, गूगल पर सर्च करो और कर दो कॉल, भाई साहब उठा के लोकेशन शेयर कर दो उसके साथ में। तो अगर आप लोग कुछ नहीं करना है तो ये भी बहुत बड़ी चीज हो जाएगी। तो ये पापा नहीं है, एक तरीके से कसाई बोल सकते हो आप लोग यहाँ पर, जिसको ये समझ में नहीं आ रहा है कि बच्ची को क्यों पीट रहा है, बस पीटे जा रहा है, ठीक है। बाकी भाई साहब एक तरीके से कल का जो दिन था, उन्हें कहते हैं कि मोदी जी छा गए। <laughs> मोदी जी छा गए भाई साहब पूरे दिन, मतलब ऐसा था कि लग रहा था कि आज क्या होने वाला है। सारे के सारे जो राज्य हैं वो फुल मेजोरिटी के साथ में यहाँ पर इनके हाथ में चले गए। तो बड़ा ही अच्छा एक तरीके से जो जनादेश लोगों ने दिया, यहाँ पर ट्रस्ट किया है यहाँ पर। अब जिस ट्रस्ट से यहाँ पर लोगों ने वोट दिया उसी ट्रस्ट से यहाँ पर रिजल्ट मिले आगे, तो और भी मजा आए यहाँ पर देखने के लिए। और बाकी जो कांग्रेस है उसके लिए अच्छी बात यहाँ पर यह कि सीट तो नहीं मिल पाई उनको, पर लेकिन उन्होंने अपना जो वोटिंग शेयर है वो कम नहीं होने दिया, यानी कि जो लोग उनको वोट दे रहे थे उन्होंने उन्हीं को वोट दी। ऐसा होता है समझने के लिए आप लोग इसको ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजिए जैसे एक कैंडिडेट जीत कर आया, मान लीजिए तीन कैंडिडेट यहां पर खड़े हुए थे, ठीक है, अब यहाँ पर एक कैंडिडेट जो जीत कर आया, वो कैंडिडेट जीत कर आया, मान लीजिए आप लोग यहाँ पर लगा लीजिए उसको कितनी मिली है, जो कैंडिडेट जीत गया है उसको यहाँ पर आज की डेट में मान लीजिए तीस, मतलब जो जीत के आया उसको कितनी मिली है, चालीस परसेंट वोट मिले, ठीक है, चालीस परसेंट वोट मिले हैं। बाकी के जो बच गए यहाँ पर उनको तीस तीस परसेंट वोट मिले। तो जितने परसेंट वोट उनके पहले थे उतने ही परसेंट वोट उनके पास में अभी भी हैं। तो इससे यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, इससे यह है कि हाँ सीट नहीं मिली पर लेकिन लोगों का ट्रस्ट जो है वो अभी भी मेंटेन है। तो ये चीज यहाँ पर दिखाने की कोशिश की जा रही है। पर लेकिन अच्छी बात जो लगी मुझे कि एक तरीके से फुल मेजोरिटी के साथ में सरकार बनाने का मौका दिया, क्योंकि अगर टूटी फूटी सरकार आती है तो फिर उससे दिक्कतें देखने को मिलती है, ठीक है। कई सारे लोग हालांकि इसके ऊपर आरोप भी लगा रहे हैं कि ईवीएम में घोटाला कर दिया, गड़बड़ कर दिया, फलाना ढिमकाना। तो यार देखो, थोड़ा ट्रस्ट करो अपने देश के सिस्टम के ऊपर भी, ठीक है। घोटाला वोटाला देखने के लिए हमारे देश के जो जजेस वगैरह हैं वो सब मतलब कोर्ट वगैरह और सारी चीजें हैं, अपोजिशन भी है, सब है, बैठे हुए हैं, उसको देखेंगे जो भी है। पर हाँ ये है कि जनादेश है, यही बात है कि जीत जाएं तो <laughs> वही बात है, फिर मतलब ये कंट्रोवर्शियल टॉपिक हो जाता है कि जीत गए तो भाई साहब घोटाला है और हार गए तो ईवीएम सही है, फिर वो वाली बात देखने को मिलती है, ठीक है। तो मतलब सब है अपनी जगह, सब चलता है, आटे में नमक, चीजें जीती चीजें होती हैं वो अपनी जगह। पर इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि जनता कहाँ ट्रस्ट कर रही है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर फुल मेजोरिटी के साथ में आती है, इससे फायदा क्या होता है, एक स्टेबल गवर्नमेंट बनती है और वो डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी रखती है। तो चाहे किसी की भी सरकार बने, पर हाँ वो एक मेजोरिटी वाली सरकार बने तो ज्यादा अच्छा काम हो पाता है, वरना इंटरनल पॉलिटिक्स में ही सब कुछ फंसा रह जाता है। ये चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। सर मेरे यहाँ अच्छा, आप लोगों ने किस किस मतलब आप लोगों के राज्य में तो हो ही रहा होगा। अब जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके लिए बेसिकली मैं इलेक्शन के बारे में बात करने वाला हूं वो है नोटा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। मैं कई सारी बातें बताऊंगा यहाँ पर। आम आदमी पार्टी वो यहाँ पर अभी कई सारे राज्य में लड़ी और इतने कम वोट आए कि नोटा को भी नहीं संभाल पाई, यानी कि नोटा से भी कम वोट आए। तो यहाँ पर इसका ट्रस्ट जो है और राज्य में देखने को नहीं मिला। आम आदमी पार्टी का जो जादू दिल्ली में चला था वो कहीं और नहीं चला, ऐसा आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो आम आदमी पार्टी हार रही है, जीत रही है, ये तो हमारे लिए काम का नहीं है। हमारे लिए काम का क्या है? हमारे लिए काम का है नोटा बटन, क्योंकि नोटा बटन फिर से यहां पर न्यूज में आ रहा है। और नन ऑफ द अबोव के बारे में अगर आप लोगों से बात करें तो क्वेश्चन बनने के चांसेस बड़ी फ्रीक्वेंटली आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। नोटा का मतलब क्या होता है? सीधा सीधा मैंने बताया नन ऑफ द अबोव। और इंटरेस्टिंग चीज है, हम अकेले नहीं है भाई साहब इसको इंप्लीमेंट करने वाले। Colombia, Ukraine, Brazil, Bangladesh, Finland, Spain, Sweden, Chile, France, Belgium, Greece, बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कि नोटा को अलाउ करते हैं। नोटा को अलाउ करने का मतलब क्या होता है? ईवीएम मशीन के अंदर में जो भी कैंडिडेट होते हैं उन कैंडिडेट के नाम के नीचे सबसे नीचे जो रहता है वो रहता है नोटा का बटन। वोट डाली है ना आप लोगों ने, नोटा का बटन किस किसी ने देखा है? तो जो नोटा का बटन होता है उसका बेसिक पर्पज क्या रहता है कि आप लोगों के पास में राइट टू रिजेक्ट है, मतलब एक तो देखो यहाँ पर दो चीजें हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इंटरव्यू का क्वेश्चन बनता है कई बार कि नोटा का बटन होने का फायदा क्या है, कि इससे तो किसी को इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, जिसको रिजेक्ट भी कर दिया वहां भी फिर भी कैंडिडेट जीत के आ रहे हैं, तो नोटा का मतलब क्या है? तो इसके बारे में इस तरीके से ये एक एनालिटिकल प्रोस्पेक्ट बन जाता है और फैक्चुअल इसके क्वेश्चन भी है कि कहां पे नोटा मेंशन है, तो वो भी मैं आप लोगों से बात करूंगा। इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर यह कि अगर एक इंसान है ए, वो घर से वोट देने निकला है, अब वहां पर वो क्या करेगा, उसके पास में कैंडिडेट की लिस्ट है, उसको कोई भी कैंडिडेट अगर पसंद नहीं आया फिर भी वो अपना राइट टू वोट जो आप लोगों को मिला हुआ है, किस आर्टिकल के अंदर मिला है राइट टू वोट, बस जरा बताइए, उस राइट टू वोट का इस्तेमाल कर कर वो आ रहा है। राइट टू वोट जो है वो आप लोगों को आर्टिकल 326 में मिला हुआ है दोस्तों। ये जो राइट टू वोट है ये आर्टिकल 326 में मिला हुआ है। अगर नोटा ना होता और आप लोगों को यहां पर कोई पसंद ना आता और आप लोग बिना वोट दिए हुए चले आते, तो जो ये आप लोगों का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जो आप लोगों का ये संवैधानिक अधिकार है, आप लोग उसका इस्तेमाल ही नहीं कर पाते। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या हो गई यहां पर दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह हो गई कि इस नोटा का अधिकार आप लोग कर पा रहे हो यूज करके अपने राइट टू वोट का। और दूसरा, आप लोगों ने ऊपर से कोई भी कैंडिडेट आप लोगों को पसंद नहीं आया, आप लोगों के मन में कोई भी कैंडिडेट नहीं आया, आप लोगों ने साफ साफ मना कर दिया कि यार ये इंसान जो है वो मेरे लेवल का है ही नहीं है, तो इसका मतलब यहां पर क्या हो गया, आप लोगों के पास में एक और अधिकार हो गया और यह है राइट टू रिजेक्ट, यानी कि आप लोगों ने इंसान को रिजेक्ट भी कर दिया। तो दो अधिकार का इस्तेमाल आपको लोग कर पा रहे हैं नोटा की वजह से। अब नोटा का इंपैक्ट मैं आप लोगों को बताऊंगा, पहले आप लोग समझिए कि यहां पर जब नोटा यहां पर आता है तो आप लोग अपने राइट टू रिजेक्ट का आप लोग अधिकार कर पाते हो, और इसी के साथ में विदाउट वायलेशन ऑफ सेक्रेसी, यानी कि आप लोगों का वोट भी सेक्रेट रहता है, कोई समझ नहीं पाएगा आप लोगों ने वोट किसको दिया। कोई इंसान आपके घर पे आ रहा है, कनपटी पे तमंचा रख के कह रहा है कि मुझे वोट देना, ठीक है, आपको पसंद ही नहीं आया, आज थू, दूसरा इंसान आया उसने भी सेम काम किया, आपको वो भी पसंद नहीं आया, आप लोगों ने जाके सीधा नोटा दबा दिया। अब कर ले चेक किसको दिया है वोट, हिम्मत है तो चेक करके दिखा दे। तो कहने का मतलब यहां पर यह कि आप लोगों के वोट का अधिकार भी आप लोगों को हो गया, राइट टू रिजेक्ट भी आप लोगों को मिल गया। और इससे क्या होता है, कहीं ना कहीं इलेक्शन सिस्टम के अंदर में जब जनता का पार्टिसिपेशन बढ़ता है तो इससे फायदा ये होता है कि लोग जो होते हैं उसके हैबिचुअल हो जाते हैं और फिर अपने वोट का अधिकार इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो हर एक सिटीजन को यह अधिकार मिलता है कि आप लोग एक तरीके से डिसअप्रूव कर सकते हैं कि जो इंसान आप लोगों के सामने है आप लोगों ने डिसअप्रूव कर दिया। अब इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बताता हूं, ये ऊपर के जितने भी कैंडिडेट हैं सोच के देखो, अगर किसी दिन यहां पर आप लोगों को कोई पसंद नहीं आ रहा है, आप लोगों ने नोटा पर इतनी वोट डाल दी कि सामने वाले जो कैंडिडेट हैं यहां पर जो ऊपर बैठे हुए हैं, इनमें जो जीत के आया है उससे ज्यादा वोट जो है वो नोटा पर चली गई। जब उससे ज्यादा वोट जो है वो नोटा पर चली गई, आप लोग सोच के देखो कि अलग-अलग न्यूज़पेपर जो है हमारे देश के अंदर में अब ये चीजें छापेंगे अपने अपनी हेडिंग के अंदर में, तो यहां पर इससे जो पॉलिटिकल पार्टी है उनको क्या लगेगा कि जो कैंडिडेट तुम लोगों ने यहां पर बेसिकली डाला है ना, यहां पर ये लोगों के सामने कि ये कैंडिडेट आपका है, ये कैंडिडेट लोगों को पसंद ही नहीं है, जीत कर आ गया वो अलग बात है, नोटा पर इससे ज्यादा वोट चलेगी, तो ये बेइज्जती वाली बात हो जाती है कैंडिडेट के लिए भी और पॉलिटिकल पार्टी के लिए भी। तो पॉलिटिकल पार्टी जो कि यहां पर हमारे लिए कैंडिडेट चुनकर लेकर आती है, वो आगे से कम से कम थोड़ा सुधरना स्टार्ट करेगी। तो ये बिल्कुल जो नोटा वाला बटन है ना, ये बिल्कुल ऐसे समझ सकते हैं आप लोग DPSP, directive principle of state policy, यानी कि राज्य की नीति के निर्देशक तत्व। दोस्तों ये पार्ट फोर में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। ये क्या करते हैं, फंडामेंटल राइट आप लोग क्या करते हैं, फंडामेंटल राइट तो फोर्स करते हैं सरकार को कि भाई साहब इस दायरे से बाहर मत जाना, अगर इस दायरे से बाहर जाओगे तो हम लोग डायरेक्ट कोर्ट में चले जाएंगे, कोट पैंट पहन के, और अपने आर्टिकल फंडामेंटल राइट के इस्तेमाल करेंगे जो पार्ट थर्ड में है, यानी कि आर्टिकल 32 जो है उसका तलवार हम लोग तुम्हारे सर पे लटका देंगे। सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट में कौन सा आर्टिकल इस्तेमाल किया जाता है जरा बताइए, सेम चीज के लिए हाई कोर्ट में कौन सा आर्टिकल इस्तेमाल करते हैं। तो आप लोग मान लीजिए कोर्ट में चले गए तो फंडामेंटल राइट को इन्फोर्स किया जाएगा कोर्ट के द्वारा, पर डीपीएसपी में तो ऐसा नहीं है। डीपीएसपी क्या करती है, वो डायरेक्ट देती है, डायरेक्शन देती है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल यानी कि डायरेक्शन देने वाले सिद्धांत जो कि हमारी सरकार को बताते हैं भाई साहब ये कर लो, सरकार बोलती है नहीं करते हैं, ठीक है नहीं करते तो आने दो इलेक्शन, जनता अपना आप बता देगी तुमने क्या क्या किया है। तो एक तरीके से ये डायरेक्शन देने के काम करते हैं पर फोर्स नहीं करते, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो दोस्तों नोटा भी बिल्कुल ऐसा ही है, ये फोर्स नहीं कर रहा है पॉलिटिकल एक तरीके से, ये एक तरीके से फोर्स नहीं कर रहा है कि आप लोग कानून के थ्रू उसको फोर्स कर सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली ये फोर्स नहीं करेगा, ये क्या करेगा, ये डायरेक्शन देगा कि भाई साहब सुधर जाओ आगे से, अगर यही हरकतें चलती रही तो कहीं ना कहीं एक तरीके से जनता जागरूक हो रही है, वो समझ जाएगी कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी कैंडिडेट ठीक लेके आ रही है, उसी को वोट देगी ढंग से। तो कहने का मतलब ये कि अवेयर सिटीजन हमारे देश में आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो याद रखना आर्टिकल 32 जो रहता है वो सुप्रीम कोर्ट के लिए रहता है, और आर्टिकल 226 जो है ये आप लोगों के हाई कोर्ट के लिए रहता है अपने अधिकार का इस्तेमाल करने के लिए, ठीक है। अब यहां पर जो ये नोटा बटन है इसके बारे में अगर कई सारे प्रोविजन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं तो बिफोर नोटा हमारे देश के अंदर में सेक्शन कौन सा था, 49 ओ था। यहां पर सेक्शन 49 ओ जो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल है 1961 का, तो वोटर जो है वो एंटर कर सकता है इलेक्ट्रोल सीरियल नंबर के हिसाब से 17A, तो कास्ट कर सकता है नेगेटिव वोट। तो यानी कि प्रोविजन तो था, पर अब ईवीएम मशीन के अंदर में डायरेक्ट ही आप लोगों को यहां पर जब ये चीजें देखने को मिल जाती हैं तो इससे फायदा क्या है, इससे फायदा ये होता है कि कहीं ना कहीं एक इंसान की जब वो 17A और वो सारे फॉर्म वगैरह वहां पर भर रहा है तो इंसान जो है उसकी जो एक तरीके से आइडेंटिटी को वहां पर प्रोटेक्ट नहीं कर पाते, यानी कि पता चल जाता था अच्छा ये इंसान जो है अपनी नेगेटिव वोट जो है यहां पर करना चाह रहा है। पर लेकिन नोटा आने के बाद में क्या हो गया, नोटा आने के बाद में तो भाई साहब जैसे वोट डाली वैसे ही नोटा कर दिया, मतलब समझ में ही नहीं आ रहा है, क्योंकि जो वीवीपैट होता है जहां पर आपकी वोट जो है वो वेरीफाई होती है। अच्छा वीवीपैट की फुल फॉर्म बताइए जरा, वोटर वेरीफाइबल, आगे क्या बताइए। तो वो पर्टिकुलर मशीन में जहां पर आप लोगों को कुछ चंद सेकंड के लिए दिखता है कि आप लोगों ने किसको वोट दी है, और फिर उसके बाद में अंदर चला जाता है, फिर कोई इसको खोल के देखेगा ही नहीं, क्योंकि राइट टू आप लोगों की प्राइवेसी भी है, सेक्रेसी है, प्राइवेसी नहीं सेक्रेसी बनाई जाती है बेसिकली, ताकि हर एक इंडिविजुअल अपनी वोट का अधिकार दे सके। अब एक इंटरेस्टिंग चीज याद रखना दोस्तों, यहां पर यहां पर इसके ऊपर डिबेट और डिस्कशन भी चला। जब यहां पर नोटा हम लोगों ने लोकसभा के इलेक्शन के अंदर में प्रोवाइड करा दिया, जहां पे आप लोगों के डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं कहीं ना कहीं, मतलब आप लोग डायरेक्टली वोट डालते हो लोकसभा के अंदर में, पर लेकिन राज्यसभा के अंदर में तो आप लोगों का अधिकार नहीं है वोट डालने का, वहां पर तो आप लोगों को देखने को मिलता है।
इनडायरेक्टली आप लोग यहाँ पर एक तरीके से जो चुने हुए नुमाइंदे ही जाकर काम करते हैं। तो नोटा का जो बटन है यहाँ पर इलेक्ट्रोल वैल्यू के हिसाब से तो हम लोगों ने देख लिया कि कहीं ना कहीं डिसअप्रूव करने की आप लोगों के पास में एक एक्सप्रेशन है, ये भी आप लोगों का एक अधिकार हो गया, ठीक है। और इससे ज्यादा से ज्यादा लोग जो है अपनी वोट डालने आ रहे हैं कि भाई पसंद नहीं आया कोई सा अगर चेहरा थोपड़ा, फिर भी हम लोग अपनी वोट का इस्तेमाल तो करके आएंगे, क्यों हम लोग वोट न डाले जाकर। तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया यहां पर कि जो नेगेटिव वोटिंग है वो एक सिस्टमेटिक चेंज ला सकती है पोल और पोलिंग पार्टी के एक बिहेवियर में भी, कि वो क्लीन कैंडिडेट लेकर आए। तो यहां पर स्टार्टिंग में तो ये बोला गया ये नोटा ना फालतू का टाइम पास है, पर लेकिन रियलिटी में जब मुझे याद है जब इस नोटा को इंप्लीमेंट किया गया था, दुनिया भर के आर्टिकल मैंने आप लोगों से डिस्कस किए थे इसी चीज के बारे में कि ये बिहेवियर चेंज के बारे में बातें कर रहे हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप लोगों से बात नहीं की थी हमारे देश के अंदर में कि स्वच्छ भारत अभियान लेकर आ गए, तो स्वच्छ भारत अभियान क्या कर रहा था, वो जनता की आदत हैबिट को चेंज करने के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस कर रहा था। आप लोगों को याद है ना यार, मैंने आप लोग कितनी बार बताया, एपीजे अब्दुल कलाम सर ने एक बात बोली कि हम लोग अपना फ्यूचर चेंज नहीं कर सकते हैं, पर लेकिन हम लोग अपनी आदत चेंज कर सकते हैं यार, और आदत चेंज करते ही हमारा फ्यूचर चेंज हो जाएगा। तो वही आदत तो हम लोग को चेंज करनी है और वही आदत पॉलिटिकल पार्टी की हम लोग को चेंज करनी है। तो ये चीजें आप लोग समझ सकते हैं। तो जब नोटा की बात की गई राज्यसभा के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो नोटा का पर्पज है वो पर्पज राज्यसभा में उसको कोई मतलब ही नहीं है, वहां पर इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं। तो इसलिए यहां पर एक केस था PUCL versus Union of India का बारे में बात करें तो यहां पर इसको चलते हुए यहां पर बात की गई कि नोटा को लेकर राज्यसभा में एक तरीके से जो रियलिटी में राज्यसभा की जो एक तरीके से चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है इलेक्शन को लेकर, तो आर्टिकल 80 जो पर्पज है वो फुलफिल नहीं हो पा रहा है यहाँ पर। यानी कहने का मतलब यहाँ पर है कि डायरेक्ट इलेक्शन के लिए जनता को अधिकार है, ना कि जनता के चुने गए नुमाइंदों को अधिकार दे रखा है हम लोगों ने, जो कि यहां पर काम करते हैं आगे चलकर। तो आर्टिकल 80 क्या कहता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी रिक्वायरमेंट होती है पर्सन को सीट को बेसिकली लेने के लिए पार्लियामेंट के अंदर, लोकसभा या राज्यसभा के अंदर में, तो वहां पर राज्यसभा के लिए अलग प्रोविजन आप लोगों को देखने को मिलते हैं एज कंपेयर टू लोकसभा। तो डायरेक्ट इलेक्शन के बारे में बात यहां पर की जा रही है, ठीक है। एक सेकंड, आर्टिकल 84 आ गया ये, इसको आर्टिकल 80 एक बार बेसिकली आर्टिकल 80 के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो यहां पर आर्टिकल 84 आ गया। ये आर्टिकल 84 कैसे लग गया, समझ में नहीं आया मुझे, आर्टिकल 80 डाला था यहां पर। तो मतलब कहने का क्या है कि जब इलेक्शन के बारे में हम लोग बात करते हैं तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं जो एक पैटर्न है यहां पर, अगर लोकसभा के बारे में आप लोग बात करें या फिर राज्यसभा के बारे में बात करो तो लोकसभा में आप लोग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को खुद से चुनकर भेजते हैं, ठीक है। पर लेकिन आर्टिकल 80 क्या है यहां पर, वो राज्यसभा के बारे में बात करता है कि राज्यसभा की टोटल स्ट्रेंथ कितनी है, ठीक है, उसमें कितने कितने मेंबर हैं वहां पर, कितने मेंबर चुनकर जाते हैं, तो वो सारे प्रोविजन आर्टिकल 80 में आप लोगों के लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 80 जो है वो राज्यसभा के बारे में बात कर रहा है और राज्यसभा में जो स्ट्रेंथ है वो आप लोगों को पता है 250 आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। तो 250 में से आप लोगों को 238 मेंबर जो हैं वो चुनकर आ रहे हैं यहां पर और 12 मेंबर जो हैं वो यहां पर आप लोगों को नॉमिनेटेड देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारे के सारे प्रोविजन आर्टिकल 80 में आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 80 जो यहां पर प्रोविजन है राज्यसभा के बारे में, तो उसके हिसाब से जो यहां पर बातें रखी गई है कि किस तरीके से इलेक्शन हो रहे हैं, तो नोटा की जो वैल्यू है, जिस तरीके से नोटा ऐड किया वो वो चीजें वो यहां पर फुलफिल नहीं कर पा रहा है, तो इसलिए राज्यसभा के लिए उसको मना कर दिया, ठीक है। क्योंकि मतलब क्या है यहां पर ये यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के लिए ना कि जनता डाले वोट वहां पर जाकर।
तो इस चीज को आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये बेसिक बातें हैं जो आप लोगों से कई बार क्वेश्चन की फॉर्म में पूछी जाती हैं, तो इसको आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो आज देखो कितने आर्टिकल मैंने अभी यहां पर आप लोगों के बता दिए। अभी आप लोगों से डिस्कस कर लिया आर्टिकल हम लोगों ने 226 के बारे में बात की, आर्टिकल 32 के बारे में बात की, आर्टिकल जाने अनजाने में आप लोगों का 84 आर्टिकल भी हो गया, आर्टिकल 80 के बारे में भी आप लोगों के सामने बात हो गई। तो चीजें रटनी नहीं है दोस्तों, अगर आप लोग रटने बैठोगे तो कुछ भी याद नहीं रख पाओगे, पर लेकिन अगर आप लोग चीजों को समझने की कोशिश करोगे कि ये क्यों न्यूज में है तो आप लोगों को डायरेक्ट बन जाएगा। मैंने आप लोगों से कितनी बार बताया कि कोई भी चीज रटनी नहीं है, समझनी है, वो यहां पर क्यों देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहां तक कोई दिक्कत हो तो बताइए और फीडबैक वगैरह दे देना। आज तो आपकी मोटिवेशनल कोटेशन भी रह गई, एक छोटी सी बात करूंगा आज मैं इसके बारे में, एक मतलब छोटी सी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, तो इसके बारे में आप लोगों से बात करूंगा। सफलता और असफलता के बीच में जब हम लोग बात करते हैं तो कुछ लोग सफल हो जाते हैं, कुछ लोग असफल रह जाते हैं। दोस्तों एक इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, आप लोगों को देखने को मिलेगा एक इंसान जो है वो इंटरव्यू देकर बाहर निकल कर आ गया, ठीक है, और एक इंसान जो है वो इंटरव्यू में सेलेक्ट हो गया, अपनी पोजीशन पर पहुंच गया, तो ज्यादा फर्क उनकी नॉलेज में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात तो मुझे ये लगती है कि अगर जिंदगी में आप लोग असफल हो रहे हो, अपने टारगेट को अचीव नहीं कर रहे हो, तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। आप लोग क्या करते हैं कई बार अगर सफल नहीं हो रहे हैं तो उसमें ये ढूंढने लगते हैं कि इसका ठेकरा किसके ऊपर फोड़ें। जब तक ये चीजें आप लोग एक्सेप्ट नहीं करोगे कि हाँ ये असफलता मेरी वजह से हुई है, तब तक आप लोग उसको इंप्रूव करने के बारे में सोचोगे नहीं। तो सबसे पहला है एक्सेप्टेंस, उस चीज को एक्सेप्ट करो कि हाँ ये चीजें मेरी वजह से हुई हैं। और फिर एक इंटरेस्टिंग चीज आप लोगों को बताऊं यहां पर, जब आप लोग चीजों को एक्सेप्ट कर लेते हो तो फिर आप लोगों का माइंड जो है आप लोगों को रीजन देता है कि अच्छा ये तुम्हारी वजह से हुई है तो इसको इंप्रूव कैसे कर रहे हैं, तो फिर आप लोगों का सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंड यहां पर बन जाता है। जब तक हम लोग उस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं तब तक दोस्तों हमारा जो माइंड है वो सही डायरेक्शन में नहीं चलेगा, और आप लोग उस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं करोगे तो सोचो आप लोग फिर रिजल्ट अच्छा कैसे लेकर आओगे। तो मैं आप लोगों को यहां पर बस यही एक छोटी सी बात बताना चाह रहा हूं कि अगर आप लोग रियलिटी में चीजों को एक्सेप्ट कर लोगे तो फिर आप लोग अपनी चीजों को अच्छे लेवल पर लेकर भी चलते हुए नजर आओगे। आप लोग सोच के देखो, एक इंसान है अगर वो रेस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, आप लोग के मम्मी पापा आप लोगों की फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं जब तक कि आप लोगों की जॉब नहीं लग जाती है। वो अगर जरा सी भी इरेस्पॉन्सिबल हो जाए तो क्या आप लोग अपनी जिंदगी में एक सही पोजीशन पर पहुंच पाओगे? एक अच्छा उदाहरण देता हूं चलो आप लोगों को। आज की डेट में आप लोग मान लीजिए कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है वो हॉस्पिटल में बैठा हुआ है किसी ऐसे इंसान का इलाज करवाने के लिए जो कि बहुत ही करीबी है आप लोग के, और डॉक्टर जो है वो वहां पर आता है इलाज करने के लिए। डॉक्टर अगर थोड़ा सा भी इरेस्पॉन्सिबल हो गया वहां पर, तो जिस इंसान का ऑपरेशन हो रहा है, इलाज हो रहा है, क्या वो इंसान बच पाएगा? तो डॉक्टर के पास में इरेस्पॉन्सिबल होने का कोई रीजन ही नहीं है, क्योंकि उसके हाथ में किसी की जान है। तो हर टाइम आप लोग को अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, जो काम आप लोग कर रहे हैं उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी आप लोगों को लेनी पड़ेगी कि हाँ ये काम मुझे करना है। और जिंदगी में सबसे खतरनाक चीज पता है क्या है?
इंसान 99% ये सोचता है बस किसी तरीके से एक जॉब मिल जाए, उसके बाद में कहानी खत्म, बस जिंदगी के मजे करेंगे। अगर आप लोग अपनी जिंदगी में एक जॉब लेने तक ही सोच रहे हैं तो जॉब लेते ही आप लोगों की लाइफ जो है वो स्टेगनेंट हो जाएगी और उससे आगे भी आप लोग नहीं बढ़ोगे। अपनी जिंदगी में हमेशा एक जॉब एक छोटा सा पार्ट है यार आप लोगों की लाइफ का, उसके इर्द गिर्द चीजें इतनी हम लोग चेप देते हैं कि ये लगता है कि बस यही लाइफ बन गई है। जॉब को एक छोटी सी चीज की तरीके से रखो, आपकी लाइफ जो है उससे बहुत बड़ी है। आज जिस दिन जॉब सेलेक्ट हो जाएगा ना, उसके बाद में और दुनिया भर की चीजें आप लोगों के दिमाग में आना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये चीजें जिस दिन आप लोगों ने समझना स्टार्ट कर दी ना, तो आप लोगों के माइंड पे जो प्रेशर पड़ता है जॉब को लेकर, वो प्रेशर होना कम हो जाएगा और आप लोग उसको रेस्पॉन्सिबिलिटी के तरीके से लेने लगो कि हाँ ये मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है और मुझे ये निभानी है और ये होती अच्छे से बखूबी मुझे निभानी है। तो ये चीजें आप लोग समझना। तो सफल और असफल लोग अपनी क्षमताओं में बहुत भिन्न नहीं होते हैं, वे अपनी क्षमता तक पहुंचने के लिए अपनी जो इच्छाओं में भिन्न होते हैं। क्योंकि एक इंसान जो है उसी काम को रेगुलर कर रहा है, दूसरा इंसान कह रहा है कि यार कैसे कर लूं, आलस आ रहा है। तो दोनों में इतना सही डिफरेंस है, वरना कैपेबिलिटी दोनों के अंदर है, खून का रंग दोनों के अंदर ही लाल है, एक के अंदर हरा एक के अंदर नीला नहीं है। उस इंसान के अंदर में सुबह को उठने में दोनों में दिक्कत होती है, एक उसको उठ जाता है दूसरा सोता रहता है। तो यहां से जिस दिन आप लोगों ने चीजें पकड़नी स्टार्ट कर ली तो आप लोग देखना, आप लोग देखो तो सही एक मिनट, मतलब घरों में देखो आप लोग, जैसे फादर जैसे बीमार हो गए या फिर घर का एक तरीके से जो कोई बुजुर्ग भी बीमार हो गया, फिर भी वो अपना काम करते रहते हैं। मुझे याद है अभी भी जैसे मम्मी बीमार है अगर, ठीक है, तो फिर भी वो जो है अपना काम छोड़ने के लिए तैयार नहीं रहती है। पर लेकिन आप लोगों को जरा सी बीमारी हो जाए, आप लोग अपनी पढ़ाई छोड़कर बैठ जाते हो कि हाँ यार तबीयत खराब हो रखी है। सोच के देखो एक मिनट के लिए कि ये क्या जस्टिफाई है, ये अगर जस्टिफाई है तो करो, नहीं जस्टिफाई है तो अपने काम पर फोकस करो। ये सारी चीजें होती रहती है, मैं नहीं कह रहा कि अपनी हेल्थ को इग्नोर कर दो, ठीक है। तो ये चीज आप लोग यहां पर याद रखना। बाकी कैसा लगा लेक्चर अब तक, कैसे लग रहे हैं, आज का दिन कैसा डिसाइड किया है, कैसे लेकर चलना है, कल का दिन कैसा था, तो आप लोग का डिसिप्लिन टेस्ट में कितने नंबर आए हैं बताना जरूर, पांच में से कितने नंबर आप लोगों को मिल रहे हैं ये जरूर लिखा करो। और मैं तो ये कहता हूं कि जो slv प्लानर है ना, उस पर ये चीज भरना स्टार्ट कर दो, तो आप लोग की सारी चीजें जो हैं वो आगे आप लोगों को बढ़ती नजर आएगी शानदार तरीके से, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग याद रखना। बाकी upsc की क्लास में यहाँ पर हिस्ट्री की रेगुलर क्लास आप लोग की ऐड कर दी है, क्योंकि फटाफट हिस्ट्री के जो सिलेबस है उसको अच्छे से कवर किया जाएगा। बाकी जो क्लास चल रही थी वो चली रही है। जैसे ही सी सेट का कोर्स यहाँ पर कंप्लीट होता है तो फिर आप लोग की तीन बज जाएगी, कुछ दिनों के लिए अभी एक क्लास एक्स्ट्रा हो गई आप लोगों के लिए, ठीक है। तो इसको आप लोग देखना। और ये आप लोग का जो शेड्यूल है इसमें यहाँ पर आप लोगों की पॉलिटी भी हो गई है और यहाँ पर ये भी डल गया है इसमें, तो यहाँ पर भी आप लोगों का कवर किया जाएगा अच्छे से। और ये आईबी वाला जो है इसमें आज से आप लोगों की क्लास स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो इसको आप लोग देखना जो भी जिन्होंने भी एडमिशन लिया है। और बाकी का जो आप लोगों का वो है क्या कहते हैं जो एनसीईआरटी वाला है, उसमें भी आप लोगों की रेगुलर दो क्लास अभी देखने को मिलने लगेगी आज से, ठीक है। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। ये आर्टिकल मतलब जब मैं इसको देख रहा था ना तो मतलब मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा ये आर्टिकल।
कि यहाँ पर ये आर्टिकल किस तरीके से लिखा गया है। आप लोग इसको समझोगे तो आप लोग अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओगे। ध्यान से सुनना दोस्तों इस आर्टिकल के बारे में। ये आर्टिकल बात कर रहा है टीचर्स के बारे में, यानी कि जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं टीचर, एक टीचर वो है कि जिसके पास में कोई डिग्री होती है टीचिंग की। मेरे पास में कोई टीचिंग की डिग्री नहीं है, पर हाँ मैं चीजों को थोड़ा सा समझा पाता हूं। मतलब मुझे ये लगता है कि कोई मेरे से अगर कुछ पूछता है, मैं पढ़ाने की बात नहीं कर रहा हूं, वैसे भी अगर मेरे से कोई कुछ पूछता है तो मैं थोड़ा सा उसको समझा देता हूं कि यार ऐसे कर ले, चीजें समझ में भी आ जाती हैं इंसान के। तो ये एक तरीके से कई सारे लोगों के पास में, जैसे कि अलग कई सारे लोगों के पास में नॉलेज होती है पर लेकिन वो समझा नहीं पाते हैं। तो डिग्री के हिसाब से जो है टैलेंट को काउंट नहीं करना चाहिए। तो वो बातें यहां पर बोलने की कोशिश की जा रही है कि हमारे देश के अंदर में जो टीचिंग है, जो खासकर टीचर हैं, उनकी शॉर्टेज आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर लेकिन हम लोग कैसे चेक करते हैं, हम लोग डिग्री के बेसिस पर बात करते हैं कि ये इंसान जो है इसके पास में डिग्री नहीं है तो यहां पर कैसे इसको जॉब दे दे। तो डिग्री छोड़ो, उस इंसान को डायरेक्ट जो है उतार दो ना आप लोग बच्चों के सामने जाकर। अगर वो उसको सेटिस्फाई कर पाता है बच्चों को और बच्चों को वो जिस तरीके से चीजें समझा पाता है वो सही है, तो भाई साहब वो सही है। अगर वो नहीं समझा पा रहा है तो फिर उसको अलग रखो यहां पर। तो यानी ये कहने का मतलब है डिग्री के साथ साथ में एक्सपीरियंस बेसिस पर भी अलग अलग फील्ड में हर एक इंसान के तजुर्बे बड़े अच्छे रहते हैं, तो क्यों ना उन तजुर्बों का इस्तेमाल करके भी हम लोग चीजों को अच्छे से लेकर चलें। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सी चीज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो टीचिंग के बारे में यहां पर क्यों आ रहा है आर्टिकल, क्योंकि अभी यहां पर वर्ल्ड टीचर्स डे सेलिब्रेट किया गया है। किस दिन सेलिब्रेट किया गया है ये आप लोगों को बताना है। इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे लगी वो है यहां पर 2022 की थीम। बोला गया है जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है एजुकेशन सिस्टम के अंदर में वो एक टीचर ही लेकर आ सकता है। ग्राउंड लेवल पर अगर बात करें 2022 की थीम रखी गई। अब की थीम क्या रखी गई इन्होंने, जो टीचर्स हैं वो रिक्वायरमेंट है उनकी एजुकेशन अगर आज के में सोसाइटी में चाहिए तो जिस तरीके से ग्लोबल लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलता है किस तरीके से वो चीजों को सुधार सकते हैं और किस तरीके से एड्रेस करना चाहिए हम लोग को शॉर्टेज ऑफ टीचर के बारे में, वो बताया गया है। एक जगह इसके अंदर बड़ा इंटरेस्टिंग एक आर्टिकल के अंदर में एक बड़ा इंटरेस्टिंग पैरा लिखा गया है। वहां पर यह बोला गया है कि जब एक टीचर जो होता है ना, नॉर्मली जिसे आप लोग बोलते हैं कि हाँ ये टीचर है, तो टीचर जो होता है वो रियलिटी में हमारे ही सोसाइटी का पार्ट आप लोगों को देखने को मिलता है, हमारे ही समाज में से निकल कर आता है। और उसी टीचर को बेसिकली हम लोग अलग तरीके से देखने लगते हैं। टीचर ना कि पता नहीं क्या हो गया, ऐसे ही आप लोग देखो जज आ गया हमारे समाज में से निकल के आ रहा है ना, ठीक है। कोई अगर हमारा सिक्योरिटी फोर्स, हमारा कोई सोल्जर, कोई बॉर्डर पर सिपाही है, वो भी हमारे समाज से ही निकल कर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं हम लोगों को यह सोचना चाहिए कि हमारे जैसे ही तो इंसान है। तो यहां पर हम लोग कई बार उसको एलियन मानने लगते हैं, यानी कि एक टीचर के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को छोड़कर उसके ऊपर पता नहीं क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल देते हैं। तो एजुकेशन, अगर मान लीजिए कोई इंसान है, सचिन तेंदुलकर मान लीजिए क्रिकेट खेलने में अच्छे हैं, ठीक है, आज की डेट में तो वो भी ऐसे ऐसे एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, मतलब क्या ही करूं यार, मतलब सुन सोच के ना मुझे कई बार ना इरिटेशन सी होने लगती है, मतलब पैसा लेके ये लोग जाएंगे कहाँ, इनसे अच्छे तो यार वो हैं जो सड़क पर बैठकर भीख मांग रहे हैं, कम से कम दो पैसा मिलता है उसको खा लेते हैं और सो जाते हैं, किसी की जिंदगी तो बर्बाद नहीं कर रहे हैं वो लोग। मतलब ये लोग सोचो, ये रम्मी के एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, ये गुटखे के एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, गुटखे दारू पता नहीं किस किस चीज के एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, ये अपने आप को हीरो बोलते हैं। ये मतलब समझ के देखो, धोनी साहब भी जो हैं उनको पता है कि ये एक तरीके से कैसा एडवर्टीजमेंट है। सचिन तेंदुलकर साहब भी अब तो उस लिस्ट में आकर ऐड हो गए हैं। मतलब ये लोग जो हैं ये <laughs> क्या ही बोलूं यार, <clears throat> करना क्या चाहते हो यार ये बता दो। मतलब आप लोग इतना कुछ कर चुके हैं और उसके बाद भी ये सोचो आप लोग क्या क्या चीजें इनकी चल रही हैं। ये मतलब देखकर भी ऐसा लगता है कि मैंने कहा क्या लेकर जाए थे, मतलब क्या करने जा रहे हो और क्या करोगे उन पैसों का, ऐसी क्या कमी पड़ रही है, क्या मजबूरी पड़ रही है। एक, एक इंसान है, गरीब है, सड़क पे बैठा है, दो वक्त का खाना नहीं मिल पा रहा है उसको, वो चोरी कर ले, समझ में आता है कि यार उसने रोटी के लिए चोरी कर ली। मतलब तुम लोग अपनी जिंदगी तो मतलब इनमें से कोई भी इंसान ये सारी चीजें इस्तेमाल नहीं करता है जो आप लोगों को बांटी जाती है। तो इसलिए इनके ऊपर और खासकर अभी जो यूपीएससी के खासकर जो टॉपर आते हैं उनके ऊपर आप लोग ट्रस्ट करना बंद कर दो, क्योंकि जिस दिन इलेक्शन, जिस दिन इलेक्शन बोल रहा हूं, जिस दिन सिलेक्शन हो जाता है उसी दिन यहां पर सबके पास में जो है भरपूर माल पानी पहुंच जाता है, ठीक है। तो उसके बाद में वो जो बातें जो चपड़ चपड़ इंसान बोल रहे हैं ना कि हाँ ये क्या है ये क्या है, वो फड़फड़ा रहा है तोते की तरह, इसका मतलब ये वो रियलिटी नहीं बोल रहे हैं यहाँ पर, उसके पीछे जो उसको बेसिकली भर दिया गया अच्छे से, वो वहां पर उसका वो आवाज निकल कर आ रही है। तो अपने आप चीजों को ट्रस्ट करो, किसी ऐसे इंसान से पूछो जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ है, वो ज्यादा अच्छी बातें बता देगा आप लोगों को, अगर उसके पास में एक्सपीरियंस होगा एज कंपेयर टू एक टॉपर के कंपेयर में। तो इनसे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखो। और वो तो अभी यहां पर आप लोगों को पता है हमारे देश में जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया उसने क्या क्या चीजें रखी हैं सामने निकालकर सारे इंस्टीट्यूशन की। तो याद रखो आप लोग थोड़ा सा इनसे अपने अपने बुद्धि का भी विवेक का भी इस्तेमाल करो कि क्या सही है क्या गलत है। और ये विवेक का इस्तेमाल करना आप लोग कौन सिखाता है, ये इस आर्टिकल में बोला गया कि टीचर, यानी कि टीचर ओनली टीचिंग के लिए नहीं होता है। टीचर जो होता है वो यहां पर कहीं ना कहीं एक बच्चे को उसका ओवरऑल डेवलपमेंट करने के लिए होता है। टीचर और पेरेंट्स जो होते हैं वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिलर होते हैं एक बच्चे की लाइफ के, जैसे जैसे बच्चा जो रहा है वो बढ़ रहा होता है। अगर ये दो इंसान एक बच्चे की जिंदगी में सही हो ना बेटा, उस इंसान को कोई भी नहीं रोक सकता है, कभी भी नहीं रोक सकता है उसको आगे बढ़ने से। पर लेकिन अगर इनमें से एक भी पिलर हट गया, पेरेंट्स या फिर टीचर वाला पिलर उसको सही नहीं मिला, तो फिर वो गड़बड़ाता हुआ नजर आएगा। एक यहां पर जो आर्टिकल के अंदर डिस्कस नहीं किया गया वो मुझे पर्सनली लगता है, आप लोग उसको बताना ये सही है या गलत है। मतलब पेरेंट्स हो गए और टीचर हो गए, ठीक है, तो ये तो मैं मानता हूं। दूसरा जो सबसे, तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पिलर है वो है आप लोगों का इन्वायरमेंट, यानी कि आप लोगों का समाज या फिर बोलो आप लोगों के यार दोस्त, यानी कि जिस कम्युनिटी के अंदर में आप लोग रहते हैं। आप लोगों ने सुना है ना कई बार भी मेरे मुंह से, अगर आप लोग पांच सक्सेसफुल इंसानों के बीच में रहते हैं तो छठे आप लोग देखने को मिलेंगे। आप लोग पांच अनसक्सेसफुल इंसानों के बीच में रहते हैं तो छठे आप लोग देखने को मिलेंगे। आप लोग पांच नशेड़ी इंसानों के बीच में रहते हैं तो छठे नशेड़ी आप अपने आप को पाओगे। आप लोग पांच ऐसे इंसानों के बीच में रहते हैं जिन्होंने कुछ बहुत शानदार उखाड़ा है तो छठे आप लोग देखने को मिलेंगे। एक शॉर्ट वीडियो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की थी, उसमें मैंने आप लोगों को बताया भी था कि कैसे तीन दोस्त जो हैं उन्होंने यूपीएससी एक साथ में निकाला, क्योंकि उनके कॉन्सेप्ट क्लियर थे। तो आप लोगों का जो यार दोस्ती वाला जो इन्वायरमेंट है ना, वो आप लोग हमेशा ध्यान रखना।
बहुत ही बड़ा इंपैक्ट आप लोगों को डालता हुआ नजर आएगा। तो यहां पर एजुकेशन सिस्टम में अगर कुछ इंप्रूवमेंट करने के लिए लिखने के लिए आए तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर जो आप लोग यहां पर मेंशन कर सकते हैं। एजुकेशन जो है हमारे संविधान के अंदर में किस लिस्ट में डाला गया है, ये यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट या फिर कॉन्करेंट लिस्ट, ये आप लोगों को बताना है। देखता हूं कौन सही आंसर देता है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है वो हमारे देश की लेटेस्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, उसमें भी टीचर ट्रेनिंग पर बहुत ज्यादा फोकस दिया गया है, तो उसके बारे में भी आप लोग मेंशन कर सकते हैं। एजुकेशन के बारे में बात करें, जब एजुकेशन के बारे में दोस्तों कुछ लिखने के लिए आए ना तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोग यहां पर मेंशन कर सकते हैं जिससे एग्जामिनर का माइंड भी ब्लो होगा, और वो है आप लोगों का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं कि सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में से एजुकेशन कौन से नंबर का गोल आप लोगों को देखने को मिलता है, तो फोर्थ नंबर का है। हमेशा हेल्थ जो है वो एजुकेशन से पहले रखी जाती है, क्योंकि जब तक इंसान हेल्थी नहीं रहेगा तो पढ़ कैसे पाएगा। इसीलिए मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूं कि सबसे पहले आप लोग किसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस करना है, क्योंकि हेल्थ में इंप्रूवमेंट होगा तो एजुकेशन आप लोग की अपने आप इंप्रूवमेंट होती नजर आएगी। ठीक है, एग्जैक्टली कौन करंट लिस्ट में आप लोगों को यहां पर चीजें देखने को मिलेगी जब एजुकेशन के बारे में बात करते हैं। तो अब देखो डायमेंशन क्या होती है, जब आप लोग कोई क्वेश्चन लिखने बैठते हैं ना, उसमें अगर डायमेंशन आप लोग डाल देते हो, जैसे आप लोगों ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में बात कर दिया एजुकेशन के, आप लोगों ने यहां पर एजुकेशन के बारे में लिख रहे हैं तो आप लोगों ने यहां पर बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन एंगल बता दिया एजुकेशन के बारे में, ठीक है, किस तरीके से टीचर जो है वो इंप्रूव कर सकता है उसके बारे में बता दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या इंपैक्ट डाल सकती है। एक बात बताऊं आप लोगों को, आज की डेट में कई सारे लोग ये बोलते हैं हमारे पास में रिसोर्सेज नहीं है सर, हम लोग इसलिए नहीं पढ़ पा रहे हैं। मैं एक हजार उदाहरण आप लोगों को दे दूंगा जिनके पास में रिसोर्सेज नहीं थे और उन लोगों ने कुछ ऐसा उखाड़ दिया है अपनी जिंदगी में कि हम लोग उनके उदाहरण देते हुए नजर आते हैं। तो कभी भी रिसोर्सेज की वजह से अगर इंसान आगे बढ़ने से रुक जाता ना, तो ये चीजें कभी पॉसिबल ही नहीं होती कि आज की डेट में आप लोग खुद देख लो, एपीजे अब्दुल कलाम सर जो हैं वो देश के प्रेसिडेंट बनकर चले गए। अगर रिसोर्सेज की कमी होती तो वो प्रेसिडेंट ना बनते कभी। हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब देख लो कहां से निकल कर आए आज की डेट में, और दो बार प्राइम मिनिस्टर बन जाना इतनी बड़ी डेमोक्रेसी का आसान काम तो नहीं होता है। रिसोर्सेज की कमी तो कम से कम आप लोग नहीं बोल सकते यहां पर भी। ऐसे इतने सारे उदाहरण आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो रिसोर्सेज की कमी का ठेकरा फोड़ के कि उसके पास में पैसे थे, उसने कोचिंग कर ली, उसके पास में घर में अच्छी एसी थी, वो बैठ पढ़ बैठ के पढ़ लिया। अगर ऐसा होता ना तो भाई साहब जिनके पास में रिसोर्सेज ही है ना वही ऊपर बैठे मिलते। तो अपने माइंड को थोड़ा सा इस तरीके से रिवायर करो, उन लोगों के बारे में पढ़ो जिनके पास में रिसोर्सेज नहीं थे और उन्होंने कैसे कैसे जिंदगी में उखाड़ा है, ठीक है, कैसे कैसे जिंदगी में उन्होंने फोड़ा है। तो उनके बारे में पढ़ोगे तो आप लोग रियलिटी में समझ पाओगे। तो अपनी कमजोरियों के पीछे अपना थोपड़ा मत छिपाओ, एक ही जिंदगी मिली है, कुछ उखाड़ के दिखाओ, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। ये आर्टिकल मतलब एक तो होता है कि मैं आप लोगों को कुछ बता रहा हूं कि यार समाज में ये हो रहा है, एक है कि सरकार की एजेंसी खुद बता रही है कि समाज के अंदर में कुछ हो रहा है। तो वहां पर यह देखने को मिलता है कि वो भी कहां पे हो रहा है, हमारे देश के कैपिटल के अंदर में हो रहा है, दिल्ली के अंदर में। तो यहां पर हाईएस्ट केस ऑफ सेक्सुअल जो वायलेंस है वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो अनसेफ बताया जा रहा है। शायद आप, आप लोगों को याद होगा, मैंने बताया था मेरा एक दोस्त था, मैंने उस वो दोस्त मेरे से पूछा था यार सिस्टर को पढ़ाना है, ठीक है, तो वो फिर मेरे से जब बात हुई उसके बारे में मैंने कहा तो क्या दिक्कत है, पढ़ा दो भाई साहब, कहीं पर भी पढ़ा लो। कह रहा है कि भेजने का मन तो दिल्ली है, पर दिल्ली के बारे में इतना सुना है कि मन नहीं कर रहा है, पापा भी नहीं मान रहे हैं कि मतलब बहन को दिल्ली पढ़ने के लिए भेजना, वो भी अकेले। तो समझ रहे हैं आप लोग, मतलब देश की कैपिटल जहां दुनिया भर की एम्बेसी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जहां हमारी पार्लियामेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी, जहां हमारा सुप्रीम कोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, खुद दिल्ली का खुद का हाई कोर्ट भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, प्रॉपर दिल्ली की दिल्ली पुलिस भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। वहां पर आज की डेट में हमारे देश के अंदर में सबसे ज्यादा सेक्सुअल वायलेंस आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, यानी कि वुमेन के लिए अनसेफ वो जगह मानी जा रही है। आप, आप लोगों ने सुना ना डायलॉग की दिए ताले अंधेरा, तो वो दिए ताले अंधेरा वाला चीज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो ये सिचुएशन अगर निकल कर आती है तो फिर सोच के देखो, अगर राजा के घर में ही जो है जनता सेव नहीं है तो फिर यहां पर पूरे अलग अलग कोनों में, अलग अलग गांव में, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में जनता कैसे सेव होगी। तो एनसीआरबी के द्वारा यहां पर यह बताया गया कि maximum number of crime against women 19 metropolitan cities के अंदर में जब यहां पर चेक किए गए तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा एनसीआरबी की रिपोर्ट के द्वारा यह डेटा यहां पर प्रस्तुत किया गया है। ये जो नंबर ऑफ केसेस थे यहां पर अगर आप लोग इसको देखोगे, जो सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात है, 2020 में ये केसेस की संख्या कितनी, 2,45,000। 2021 में ये सोच के देखो आप लोग यहां पर, मतलब संख्या जो एक तो होता है कि बढ़ती जा रही है, ठीक है, वो संख्या एक तरह की घटती जा रही है, चलो ठीक है यार थोड़ा सा सुकून मिलता है, ठीक है, तो यहां पर आप लोगों को संख्या और बढ़ती जा रही है, ठीक है, तो इससे आप लोग समझ सकते हैं तो इससे क्या कंडीशन बनती है, ठीक है। तो ये बहुत ही सोचने वाली बात है कि हमारा सिस्टम, लॉ एंड ऑर्डर, हमारी जुडिशरी, हमारी गवर्नमेंट किस तरीके से चीजों को सेव कर पा रही है और हमारा समाज इन चीजों में रहकर कैसे पनप पाएगा आगे, अगर हम लोग इतने बड़े सेक्शन को सेव ही नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग यहां पर देख पाओ, मतलब यहां पर आप लोग देखो लगभग चालीस हजार का इजाफा हो गया, यहां पर आप लोग देखोगे तो लगभग यहां पर भी आप लोगों को दस हजार का इजाफा देखने को मिलेगा। तो ये 2022 तक का बढ़ता हुआ जा रहा है, यानी कि इंक्रीमेंटल यहां पर देखने को मिल रहा है। क्राइम अगेंस्ट वुमेन यहां पर देखने को मिलेंगे, जिसमें आप लोग देखो बढ़ोतरी। क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन यानी कि बच्चों के खिलाफ भी आप लोग यहां पर देख सकते हो। किडनैपिंग और अबडक्शन के केस बढ़ गए यहां पर, ठीक है। क्राइम अगेंस्ट एल्डरली पर्सन भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे, इसमें मर्डर भी है और इसमें साइबर क्राइम भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये रिपोर्ट हमारे सामने निकल कर लाई जाती है, किस लिए लाई जाती है, ताकि इसके ऊपर हम लोग काम कर सकें। दिल्ली पुलिस के पास में यहां पर कई तरीके के आप लोग यहां पर देखने को मिलते हैं। यहां पर जो खासकर दिल्ली के अंदर ऐसे इंसिडेंट ज्यादा क्यों देखने को मिलते हैं, क्योंकि हमारी दिल्ली जो है वो बहुत ही डाइवर्स आप लोगों को देखने को मिलेगी। उसके अंदर कोई दिल्ली के ही लोग नहीं है, आप लोगों को अलग अलग राज्य के भी लोग आकर वहां पर रहते हुए नजर आते हैं और ये उनको अधिकार दे रखा है हमारे संविधान ने। पार्ट थर्ड में आप लोगों को पता है ना आर्टिकल 19 के बारे में। आर्टिकल 19 में कहीं भी जाकर आप लोग रह सकते हो, कहीं भी जाकर आप लोग बिजनेस कर सकते हो, आप लोगों को कोई नहीं रोकेगा। ये फंडामेंटल राइट है आप लोगों का जो हमारे संविधान ने दे रखा है। तो अलग अलग कम्युनिटी के अलग अलग तरीके के लोग आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो यहां पर किसी इंसान का माइंडसेट कैसा है, किसी का कैसा है, तो रिजल्ट यहां पर आप लोगों के सामने फिर निकल कर आता है। तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो यहां पर यह डेटा प्रस्तुत करती है। ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर में आती है और ये एक रिपोर्ट नहीं प्रस्तुत करती है। आप लोगों को बता दूं ये कई सारी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है, जैसे कि आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। Crime in India, accident and death and suicide in India, और जो प्रिजन यानी कि जेल के अंदर में जो लोग बंद रहते हैं उसके बारे में भी स्टैटिस्टिक जो है वो इसी के द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं, ये आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। तो बहुत ही बेसिक है, इसको आप लोग कंफ्यूजन में नहीं आना चाहिए। इसी के साथ में कुछ और रिपोर्ट है और कुछ मंथली बेसिस पर डेटा लाते हैं। फायदा क्या होता है, अब इन्होंने बता दिया कि दिल्ली के अंदर में सबसे ज्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही है, तो सेंटर और स्टेट के लेवल पर कहीं ना कहीं जब डेटा निकल कर यहां पर आता है तो उनको समझ में तो आता है कि भाई तुम्हारे सामने ही हो रहा है, तुमने कल टेस्ट दिया, टेस्ट में आप लोगों के नंबर जो है किसी के अच्छे आ गए तो किसी सब्जेक्ट में उसके कम आ गए, तो समझ में आ गया ना कि यार ये सब्जेक्ट है, अरे हाँ टेस्ट से याद आ गया। कल बारह बजे वाला टेस्ट किस किसने दिया है, जो मैंने बोला था कि हर संडे में आप लोगों का करंट अफेयर का पूरा सौ नंबर का टेस्ट हुआ करेगा upsc पैटर्न में, किस किसने वो टेस्ट दिया है और टेस्ट जिस जिसने दिया है वो अपने नंबर लिखो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। मैं चाह रहा हूं कि हाँ आप लोग जो है उसको रेगुलर पार्टिसिपेट करो। वो पर्टिकुलर आप लोगों के लिए स्टार्ट किया गया, मैंने दिसंबर से बोला था, दिसंबर यानी कि कल से वो स्टार्ट आप लोगों का हो चुका है बारह बजे एग्जैक्ट। एक नया कॉलम बना दिया है आप लोगों के लिए, फ्री टेस्ट करंट अफेयर, ठीक है। तो उसमें आप लोग अपने आप को एनालिसिस कर सकते हैं और जो अभी उसमें क्वेश्चन थे सारे वो आप लोगों के ऐसे नहीं कि वो अभी के सारे क्वेश्चन थे, ठीक है। चलो नंबर नहीं लिख रहे, यस लिख दो <laughs> क्योंकि क्वेश्चन का लेवल काफी अच्छा रहता है वहां पे, ठीक है। तो जिस जिसने बेसिकली किया है तो वो अपना यस यस लिख देना एटलीस्ट, ठीक है, और उससे शर्माने की जरूरत कुछ नहीं है, ठीक है। जिस किसी ने नहीं दिया है वो आज जाकर देना उसको, ठीक है। देखो उससे डिप्रेस्ड होने की जरूरत नहीं है आप लोग, क्योंकि वो टेस्ट जो है वो लेटेस्ट का नहीं था, क्योंकि मैंने बोला था रिवीजन होगा, तो यहां से पीछे से मैंने उसको उठाना स्टार्ट किया है। जो क्वेश्चन आप लोगों के देखने को मिलेंगे वो आप लोगों को पुराने देखने को मिलेंगे, लगभग आप लोगों के अप्रैल और मई के, यानी कि पूरे साल तक का रिवीजन हो जाएगा। जैसे जैसे आप लोगों का पेपर पास में आएगा उस तरीके से वो टेस्ट आप लोगों का स्टार्ट किया है। तो ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को उसका एनालिसिस करना है जो पेपर आप लोगों का देखने को मिलेगा, तो उसको अच्छे से अपने लिए आप लोगों को लेकर चलना है, ठीक है। तो वो हर हफ्ते आप लोगों को बारह बजे देखने को मिला करेगा, बारह से दो, दो घंटे का टेस्ट, सौ नंबर और नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। <laughs> उसके अंदर जानबूझ के नेगेटिव मार्किंग रखी है क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि सब उसमें पार्टिसिपेट किया करें। ऑल इंडिया लेवल का रहेगा, हर एक बच्चा उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। तो बहुतों ने उसमें पार्टिसिपेट किया, पर लेकिन आप लोगों ने कल नहीं किया तो <coughs> आज जाकर उसमें कर लेना, ठीक है। जिसके फिफ्टी परसेंट से ऊपर आ रहे हैं कांग्रेट्स, इसका मतलब आप लोग चीजों को लेकर चल रहे हैं, और जिसके नहीं आ रहे हैं इसका मतलब थोड़ा सा आप लोगों को फोकस देने की जरूरत है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं, बाकी जो एनसीआरबी के बारे में और बेसिक चीजें आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। कल को क्वेश्चन बने तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखेगा। यहां पर बेसिक इंफॉर्मेशन है, कब बनाया गया, कैसे बनाया गया, तो ये यहां पर सारी चीजें फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है। एनसीआरबी का डायरेक्टर कौन है आप लोग बता दो, देखता हूं आप में से कौन इसका सही आंसर देता है। और ये जो डेटा है यहां पर, ये आप लोग आंसर राइटिंग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का ऑथेंटिक डेटा है। जब आप लोग यहां पर आंसर राइटिंग करेंगे तो उसके लेकर भी आप लोगों के मन में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, और जितने लोग लाइव देख रहे हैं उतना फीडबैक भी दे दो। अगर कोई पसंद आ रही है चीजें, नहीं पसंद आ रही है तो बता दो, फिर उसका मैं कुछ और जुगाड़ करता हूं कि पसंद करने के लिए।
तो इसके बारे में आप लोग याद रखना, हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं, क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन आना आप लोगों को नहीं है, ठीक है। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, तो कोई डाउट हो तो इसके बारे में बताइए, वरना फिर आगे चलते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सी है। अच्छा, मैंने आप लोगों को मूवी देखने के लिए बोला था सैम बहादुर, किस किस ने देखी है? क्योंकि आज यहां पर जो हम लोग बात कर रहे हैं, यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा इंडियन नेवी डे के बारे में। इंडियन नेवी डे जो है ये 4 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और हमारी जो नेवी है, नेवल फोर्स, उसके आप लोगों को बेसिकली कहीं ना कहीं एक अचीवमेंट बताता है। ऑपरेशनल एफिशिएंसी कैसे है, कैसे हम लोग रेडी हैं, कैसे हम लोग अपनी चीजों को एकम्प्लिश कर सकते हैं, अपने जो टारगेट है उसको मैरीटाइम डोमेन के अंदर में। और इसी के साथ में जो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ पर, कई सारे अचीवमेंट भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं हमारे नेवी के बारे में, ठीक है। और इसमें से एक अचीवमेंट जो है नेवी डे ऑब्जर्व किया जाता है 4 दिसंबर एवरी ईयर, जो 1971 की वार को लेकर। क्यों? क्योंकि इंडियन नेवी के द्वारा यहां पर जो कराची हार्बर यानी कि पाकिस्तान को बर्बाद किया गया था, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो इसके बारे में याद रखना। तो 4 दिसंबर ऑपरेशन ट्राइडेंट ये यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है। ऑपरेशन ट्राइडेंट जो है यहां पर उसमें फिर इंडियन नेवी ने जो है यहां पर उसमें बेसिकली पाकिस्तान की एक तरीके से सोच के देखना, ये जो मूवी मैंने आप लोगों को बोली ना सैम बहादुर, उसमें आप लोगों को सारी चीजें समझ में आएगी कि कैसे कैसे तीनों फोर्सेज जो है वो एक साथ में सिंक्रोनस होकर यहां पर पाकिस्तान को मुंह की खिलाते हैं, काम करती है यहां पर। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। अभी हम लोगों ने यहां पर जैसे 1971 से लेकर 1921 तक का, तो हम लोगों ने यहां पर सेलिब्रेट भी किया अपना स्वर्णिम विजय वर्ष, जिसमें नेवी के द्वारा शानदार परफॉर्मेंस दी गई थी। तो फिफ्टीथ एनिवर्सरी भी आप लोगों को देखने को मिली थी अभी। तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट हो जाती है। पर लेकिन हमारे देश के अंदर में इंडियन नेवी जो है वो स्टेब्लिश आज की बात नहीं है। ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में बात करें तो वहां से चीजें निकल कर आती है और इसी के नाम पर हमारी नेवी का नाम भी रॉयल इंडियन नेवी रखा गया। पोस्ट इंडिपेंडेंट हम लोगों ने रॉयल हटा दिया, इंडियन नेवी कर दिया 1950 के हिसाब से। तो ये चीजें आप लोग याद रखना। वैसे आप में से अगर आप लोगों को ऑप्शन मिले आर्मी, नेवी या फिर एयरफोर्स में जाने का, तो कहां पर जाना आप लोग ज्यादा पसंद करोगे, जरा बताइए किस चीज में आप लोग ज्यादा प्रेफर करोगे? देखता हूं आप लोगों का आंसर क्या रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। जो नेक्स्ट आर्टिकल है उसमें काफी सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, बहुत सारी बेसिक सी चीजें आप लोग यहां पर सीख पाएंगे और डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों को यहां पर बनते हुए उससे नजर आते हैं। हमारे समाज के अंदर में आप लोगों को कई सारी कुरीतियां देखने को मिलती हैं। कुरीतियां जैसे यहां पर देखने को मिलती हैं खासकर, और उसके बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो अलग अलग तरीके की चीजें आप लोगों के सामने निकल कर आती हैं। ऐसा ही एक पर्टिकुलर पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा, किसके बारे में? एडल्ट्री, एडल्ट्री के बारे में। एडल्ट्री को मैरिज सिस्टम के ऊपर में क्वेश्चन मार्क आप लोग लगाता हुआ पाते हैं। हमारे देश के अंदर में जो एडल्ट्री है वो डीक्रिमिनलाइज कर दी गई थी रिसेंटली अभी, जो यहां पर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद में। यहां पर 2018 में यहां पर जोसफ जो करके वर्सेस ऑफ यूनियन इंडिया का केस आया था, उसमें एडल्ट्री को डीक्रिमिनलाइज कर दिया था। रीजन क्या है? अगर एक लड़का और एक लड़की की शादी होती है, ठीक है, तो दोनों शादी करते हैं, शादी करने के बाद में अगर यहां पर बेसिकली लड़का किसी के साथ में अवैध संबंध बनाता है या फिर लड़की किसी के साथ में अवैध संबंध बनाती है, तो ये कहीं ना कहीं जो मैरिज सिस्टम है हमारे समाज के अंदर में उसको ब्रेक करता हुआ नजर आता है, एक ट्रस्ट ब्रेक करता हुआ यहां पर नजर आता है। तो इसी के चलते यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा जो एडल्ट्री वाला कॉन्सेप्ट है यहां पर। पहले क्या था, पहले यहां पर यह था अगर लड़का अवैध संबंध बनाता है किसी के साथ में तो उसको तो उसको तो यहां पर एक तरीके से गुनहगार की तरीके से देखा जाता था, पर वुमेन को उस तरीके से यहां पर नहीं देखा जाता था, ठीक है। तो यहां पर यह क्या कर रहा था, ये जेंडर न्यूट्रल नहीं था, तो जेंडर न्यूट्रल भी नहीं था। और दूसरा यहां पर अगर कोई किसी के साथ में किसी भी तरीके से अगर संबंध बना रहा है तो सबसे खतरनाक चीज यहां पर यह देखने को मिलती थी, इसके अंदर में प्राइवेसी हनन होती यहां पर नजर आती है अगर उस इंसान को यहां पर उसके बेसिकली उसको यहां पर सजा देने के बारे में बात करते हैं। अब कोई पर्टिकुलर पर्सन है, आप लोगों को पता है के एस पुत्तास्वामी केस हमारे देश में आ गया 2017 के अंदर में, उसने प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट बना दिया। जैसे ही वो जजमेंट आया ये पता चल गया कि अब ये डीक्रिमिनलाइज होने वाली है। क्यों? क्योंकि अब एक इंसान की प्राइवेसी जो है वो फंडामेंटल राइट बन चुका है। पर लेकिन फिर ये आर्टिकल क्यों आ रखा है जब सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया ये सारी चीजें हैं? ये आर्टिकल इसलिए आ रखा कि जो हमारे देश के अंदर में अभी नए कानून लाए जा रहे हैं ना, जैसे कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के बारे में बात करें या इंडियन पेनल कोड के बारे में बात करें, उनको चेंज किया जा रहा है। तो उनको चेंज करके जो नए कानून ला रहे हैं उनके अंदर में फिर से यहां पर बेसिकली क्रिमिनलाइज करने की कोशिश की जा रही है एडल्ट्री को, उसके ऊपर यहां पर ये आर्टिकल आ रहे हैं। तो ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है यहां पर जिसके ऊपर बार बार आप लोगों को आर्टिकल देखने को मिलेंगे। तो समझने वाली बात क्या है मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं। देखो आज की डेट में जो सबसे खतरनाक चीज आप लोगों को देखने को मिलती है जब हम लोग बात करते हैं एडल्ट्री के बारे में, तो वो ये है कि हमारा जो मैरिज सिस्टम है ना, कहीं ना कहीं उसके ऊपर लोगों का ट्रस्ट खत्म होता हुआ आप लोगों को नजर आएगा, ठीक है। मैरिज सिस्टम में क्या होता है आप लोग सोच के देखो, हम लोग आज की डेट में अपना आपको मॉडर्न बोलने लगते हैं, ठीक है, कि भाई साहब हम लोग बहुत मॉडर्न है, हम लोग ये चीजों को ऐसे नहीं लेते हैं, हर एक इंसान की इंडिविजुअल लाइफ है, वो चीजें अक्सर आप लोगों ने यहां पर देखी होगी। पर इन रियलिटी में सोच के देखो, हम लोग अपने ऊपर तो बोलकर अपने आप को मॉडर्न बोलने लगते हैं। अगर जैसे काम हम लोग करते हैं आज के डेट, मान लीजिए हम लोगों ने किसी पर्टिकुलर इंसान के साथ में शादी करी और फिर किसी दूसरे इंसान के साथ में हम लोग फिजिकल रिलेशन बना रहे हैं, तो सोच के देखो अगर सेम काम हमारे माँ बाप करते तो क्या आज की डेट में हमारी परवरिश ऐसी हो पाती, या फिर हम लोग इस समाज के अंदर में एग्जिस्ट कर पाते? हम लोग अपने ऊपर तो घेर के देख लेते हैं मॉडर्न है यार, हमारे अधिकार है, हमारे राइट है, हाँ ये सब चीजें सही है, पर लेकिन हम लोग जब इसको अलग तरीके से देखने की कोशिश करते हैं तो सोच के देखो अगर आगे चलकर आप लोग की जो जनरेशन है, आप लोग के जो बच्चे होंगे जो आगे चलकर, वो आप लोगों को किस तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। तो कहीं ना कहीं ये लगता है कि देखो एक मैरिज सिस्टम को मेंटेन रखने के लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो यहां पर एक तरीके से उसके ऊपर रोकथाम होनी चाहिए, ठीक है। मॉडर्निटी इतनी भी क्या मॉडर्निटी की ये नहीं पता है कि मेरा बाप कौन था और मेरी मां कौन है, ठीक है। अगर बच्चों को ये भी समझ में नहीं आ रहा है जब तक बच्चा बड़ा हो रहा है कि मां कहीं और है बाप कहीं और है, तो इतनी भी मॉडर्निटी जो है एक सभ्य समाज के लिए अच्छी नहीं है जिस समाज में हम लोग मिलजुल कर रहते हैं, ठीक है।
तो यहां पर कहीं ना कहीं एक इंसान, आप लोग खुद सोच के देखो, मैं पर्सनली आप लोगों को बताऊं, ये चीजें समाज के अंदर में इतनी है जिसकी कुछ हद नहीं है। और इतने मेल आज की डेट में मेरे पास आते हैं, मतलब बेइंतहा मेल आते हैं इस चीजों को लेकर कि सर वो लड़का था वो छोड़ के चला गया, उसने शादी कर ली, सर वो लड़की मुझे छोड़ के चली गई। इस चीज को आप लोग ऐसे समझ के देखो कि आज की डेट में जो सबसे ज्यादा खतरनाक चीज यहां पर देखने को मिलती है कि इससे एक इंसान के माइंड पर कितना इंपैक्ट पड़ता है। और जो इंसान जो है वो आपसे सेटिस्फाई नहीं है किसी भी तरीके से, इमोशनली या फिर फिजिकली, इसकी क्या गारंटी है वो किसी दूसरे इंसान के पास में जाकर सेटिस्फाई होगा या फिर किसी तीसरे इंसान के पास में सेटिस्फाई होगा। तो उस इंसान की तो आदत ही खराब है। अगर आप लोग यहां पर इसको देखोगे तो वो एक अलग पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो वो उस इंसान की आदत एक तरीके से इंपैक्ट पड़ रही है, वो इंसान गलत नहीं है, उसकी आदत कुछ ऐसी चल रही है कि वो उस आदत के चलते यहां पर ही हरकतें करता हुआ यहां पर नजर आ रहा है। कहा था ना महात्मा गांधी जी ने कि इंसान गलत नहीं होते हैं, उनका सोचने का तरीका गलत होता है। अब वही हास, वही वही हार्ड, वही मांस, वही सारी चीजें, एक इंसान में उसको इंटरेस्ट आ रहा है, उसको देख के दूसरे इंसान में उसको इंटरेस्ट नहीं आ रहा है। तो ये इंसान का जो है एक तरीके से अलग रवैया देखने को मिलता है। असली जो मेल मिलाप होता है वो होता है इंसान के विचारों का। अगर एक दूसरे के लिए आप लोग कुछ ऐसा कुछ कर देते हैं कि अपने ऊपर बर्डन लेकर दूसरे इंसान को आप लोग प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो रियलिटी में वो रिलेशनशिप की कैटेगरी आती है। पर यहां पर एडल्ट्री का कॉन्सेप्ट जो है ये सारी चीजों को ब्रेक करता है, कहीं ना कहीं इतना ज्यादा गैप चीजों के अंदर लेकर आता है जिसकी कुछ हद नहीं है। तो यहां पर ये अंग्रेजों के टाइम पर भी अगर मैं आप लोगों को बात करूं, यहां पर इसको एक तरीके से क्रिमिनल कैटेगरी में रखने की कोशिश उनके द्वारा की गई थी। पर हम लोग जैसे जैसे इंडिपेंडेंट हो रहे हैं, अपने थॉट को रख रहे हैं, वो अच्छी भी चीज है वैसे, पर लेकिन यहां पर सरकार या फिर कोर्ट वो ज्यादा मायने नहीं रखते हैं, यहां पर ज्यादा मायने रखते हैं हम अपने आप इंडिविजुअली कैसे सोचते हैं। क्योंकि कहां तक सरकार आप लोगों के पीछे भागेगी, कहां पर कोई आप लोगों के पीछे बैठेगा। तो ये एक तरीके से कहीं ना कहीं आप लोगों को एक, एक एथिकल डिलेमा है, इंसान के सोचने का नजरिया है जो कि इंसान को बर्बाद करता हुआ नजर आता है। मैं सोचता हूं कि मुझे जो है आज की डेट में मान लीजिए कोई एक एग्जाम क्लियर करना है और वो एग्जाम मुझे क्लियर करना है तो मैं कर लूंगा, क्योंकि मैं सोचता हूं मैं उसके कैपेबल हूं। पर मैं ही सोचता हूं कि मैं एग्जाम क्लियर नहीं कर सकता, तो दुनिया की कितनी भी रॉकेट लगा लेना मेरे नीचे लाकर कि ये उड़ जाएगा, ये आगे चलकर एग्जाम क्लियर कर लेगा, नहीं करने वाला हूं क्योंकि मैंने खुद ही नहीं सोचना है। तो एक इंसान क्या सोच रहा है अपने मन में, वो सारी चीजें वो डिसाइड करता है, ठीक है। तो इसके चलते यहां पर आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है। तो इसी को चलते यहां पर बात की जा रही है कि कई सारे लोग जो हैं वो बात कर रहे हैं कि इसको क्रिमिनल एक्टिविटी में होना चाहिए, कई सारे कह रहे हैं डी क्रिमिनल एक्टिविटी में होना चाहिए। अगर डी क्रिमिनल एक्टिविटी में रखते हैं तो इंसान की इंडिपेंडेंसी के बारे में बात करते हैं, प्राइवेसी के बारे में बात करते हैं। अगर क्रिमिनल एक्टिविटी के बारे में बात करते हैं तो फिर हम लोग मैरिज सिस्टम के बारे में बात करते हैं, सोसाइटी के बारे में बात करते हैं, आने वाले जनरेशन यानी कि बच्चों के बारे में बात करते हैं, चिल्ड्रन के बारे में बात करते हैं। तो दोनों में बड़ा ही असमंजस देखने को आप लोगों को मिलता है। तो ये एथिकल डिलेमा है सोसाइटी के हिसाब से, अगर आप लोग इसको बात करो कि किस तरीके से आप लोग समाज को आगे लेकर चलना चाह रहे हो, क्योंकि मैरिज सिस्टम आज की डेट में समाज के नींव है। इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, अभी नितिन गडकरी जी का एक इंटरव्यू मैं सुन रहा था, उसमें नितिन गडकरी जी ये बोल रहे हैं कि अभी यूके के अंदर में वो यहाँ पर बात कर रहे थे एक पर्टिकुलर उनके मिनिस्टर से, तो कह रहे हैं कि उनका पूरा फोकस आज की डेट में किस चीज पर जा रहा है कि मैरिज सिस्टम को किस तरीके से सस्टेन करना है, क्योंकि वहां पर आज की डेट में जो हम कह रहे हैं ना, हम आजाद रहेंगे, हम लोग लिविंग रिलेशनशिप में रहेंगे। लिविंग रिलेशनशिप जो है वो ऐसी चीज है कहीं ना कहीं आप लोग ये बोल सकते हो कि जिस पर कोई बाउंडेशन नहीं है समाज की। आप लोग बोलते रहो हम लोग आजादी से अपनी जिंदगी जी रहे हैं, पर लेकिन ये जिंदगी तब तक है जब तक आप लोग एक दूसरे के साथ में फ्रस्ट्रेट नहीं होते हैं। मैरिज सिस्टम में एटलीस्ट ये तो है आप लोग लड़ोगे, थोड़ी देर के लिए गुस्सा आ गया, उसके बाद में फिर आप लोग बैठकर नॉर्मल बातें करोगे। लिविंग रिलेशनशिप में तो भाई साहब मान लीजिए आप लोगों ने किसी बच्चे को जन्म दे दिया, आप लोगों की बनी नहीं, आप लोग छोड़ के चले गए, अब उस बच्चे का भविष्य तो बर्बाद हो गया ना यहाँ पर, उसके बारे में कौन सोचेगा। तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज देखने को यहाँ पर मिलती है। तो इसको किस तरीके से लेकर चलना चाहिए, तो ये समाज के साथ में, कानून के साथ में, जुडिशरी के साथ में, उन्हें कहते हैं जब आप लोग एक डायलॉग बोला जाता है कि जब इंसान, विज्ञान और भगवान एक जगह मिल जाते हैं तो वो एक शानदार रिजल्ट लेकर आते हैं। तो यहां पर भी जब हमारे इंसान जो है, सोसाइटी जो है, हमारा कानून जो है और जो जुडिशरी जो है, वो सब एक जगह मिलेंगे और उससे कोई ऐसा रिजल्ट निकाल कर लेकर आए ताकि एक दायरे के अंदर में रह के, अगर हमारे देश के अंदर में ट्रैफिक रूल ना हो तो सड़क पर कोई चलता हुआ नजर ना आए, इसीलिए सड़क पर एक डायरेक्शन में लोग चल पाते हैं क्योंकि वहां पर ट्रैफिक रूल है। अगर ट्रैफिक रूल ही नहीं होगा तो फिर कैसे काम चलेगा। तो ये चीजें हैं। आप लोग मतलब इस चीज को थोड़ा सा गहराई में जाकर अगर मैं बोलूं ना, अगर एक इंसान आप लोगों के साथ में रह रहा है और आप लोगों के उस पर ऊपर ट्रस्ट है, तो आप लोगों की पावर जो है ना आप लोगों को ताकत बनाती है। एक तरीके से आप लोगों को ऐसा दिखता है कि कम से कम एक इंसान ऐसा है जो कि आंख बंद कर कर जिसके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं। अगर 24 घंटे आप लोगों के मन में यही रहेगा कि यार ये इंसान मुझे धोखा दे देगा, ये इंसान पता नहीं मेरे साथ में क्या करेगा, आप लोग कभी भी फोकस होकर अपनी एक जगह पर चीजों को लेकर चल ही नहीं पाओगे। आप लोग उसी डिलेमा में जीते रहोगे कि यार पता नहीं क्या हो जाए यार, ठीक है। तो ये इंसान कभी भी अपनी लाइफ में एक सही जगह पर नहीं पहुंच पाएगा, इस बात की मैं आप लोग गारंटी दे रहा हूं। तो यहां पर हम लोग कानून के पॉइंट ऑफ से तो सोच लेते हैं, पर लेकिन रियलिटी में वो इंसान कैसे इंपैक्टेड हो रहा है ये चीजें हम लोग भूल जाते हैं। तो उस इंसान के बारे में भी बात करना यहां पर जरूरी है, ये बात आप लोग समझ सकते हैं। तो ये बहुत ही एक ऐसा इशू है जिसको आप लोग दूसरों तक भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। <coughs> चलिए फिर यहां पर ये इसके बारे में बातें थी, बाकी जो भी होगा आगे देख लेंगे। Right to privacy fundamental right है, ये याद रखना। इसके लिए प्रॉपर एक जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का, मैंने बताया 2018 का, उसके बारे में लिखने के लिए आ जाए तो याद रख सकते हैं। न्यूज में किस लिए आ गया, क्योंकि हमारे देश के जो पुराने कानून है उनको चेंज कर नए कानून में इसको फिर से रिक्रिमिनलाइज करने की बात की जा रही है। तो रिक्रिमिनलाइज, पहले यहां पर लड़की के ऊपर कोई पाबंदी नहीं थी, लड़के के ऊपर पाबंदी नहीं थी, लड़के के ऊपर पाबंदी थी ओनली। अब दोनों के ऊपर अगर क्रिमिनल एक्टिविटी में डालना है तो दोनों को डालो। वैसे तो बड़ी जेंडर इक्वलिटी की बात करते हो, तो फिर यहां पर इसको किस लिए नहीं, ठीक है। तो इसके बारे में यहां पर अभी बात चल रही है। तो ये है कुछ बातें, बाकी देखते हैं आगे डिसीजन क्या आता है। हमारा कोर्ट भी है, हमारी सरकार भी है, आप लोग ही क्या रहे होना चाहिए फिर नहीं होना चाहिए तो आप लोग उसको बता सकते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं बेसिकली। आई होप कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर मतलब दिमाग में समझ में आई होगी, वरना फिर वही है देवदास बने और पारो बने घूमते हैं फिर सब, ठीक है ना। तो पढ़ लो और पढ़ने के बाद में जिंदगी को आगे लेकर चलना, तब जिंदगी जीने में मजा आएगा, ठीक है। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है यहाँ पर, ये बेसिकली अच्छा ये तो इलेक्शन वाला आ गया, इसको इलेक्शन वाले को बाद में देखेंगे, ठीक है। पूरा न्यूज़पेपर इलेक्शन से भरा पड़ा था। ये है इंटरेस्टिंग आर्टिकल जो कि आप लोगों से बात करेगा यहाँ पर डिसेबिलिटी के बारे में, ठीक है। इंटरेस्टिंग आर्टिकल क्यों मैं इसको बोल रहा हूं, क्योंकि हमारे समाज के अंदर में आप लोगों को हर एक तरीके का इंसान देखने को मिलेगा। एक ऐसा इंसान है जिसने कोई छोटी सी जॉब निकाली और कॉलर खड़े करके बेसिकली समाज के अंदर में घूमता है। एक इंसान ऐसा है जो कि जैसे कि मनोहर पारिकर साहब थे, गोवा के चीफ मिनिस्टर, वो चीफ मिनिस्टर बन के भी क्या कर रहे थे, वो स्कूटर लेकर सड़कों पर चला करते थे, ठीक है। तो एक ऐसा इंसान भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो समाज में हर तरीके के इंसान है यहाँ पर, ठीक है। एक ऐसा इंसान है, उसको कोई डिसेबल पर्सन दिख गया तो भाई साहब वो उसके लिए खड़ा हो गया, उसके लिए उसकी हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं कि यार ये इंसान जो है कैसे इसका बेसिकली हेल्प की जा सकती है। एक ऐसा इंसान है खड़ा होकर मजाक उड़ा रहा है कि ये देखो ये घूम रहा है भाई साहब कैसा इंसान। तो ये चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं, आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, जिसको लेकर आप लोगों के मन में कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए, ठीक है। और हाँ, मैं आप लोगों को और बता दूं, यहाँ पर यहाँ पर जब मैं बात कर रहा हूं अभी एडल्ट्री वाले उसके बारे में बात की है, तो दो आर्टिकल आप लोग याद रखना। एक तो आर्टिकल 19 के बारे में यहां पर बात की जाती है, ठीक है, सॉरी आर्टिकल 14 के बारे में कि इक्वालिटी के बारे में हम लोग बात करते हैं, तो वो आर्टिकल भी वहां पर पूछा जा सकता है। और आर्टिकल 21 के बारे में कि राइट टू पर्सनल लिबर्टी के बारे में और प्राइवेसी के बारे में बात करते हैं, तो वो भी वहां पर पूछा जा सकता है। अभी फिलहाल क्या है, अभी फिलहाल जो आप लोगों के लिए एक पॉइंट याद रखना, अगर एडल्ट्री वाला कॉन्सेप्ट यहां पर देखने को मिलता है और लगता है कि यहां पर कुछ गलत हो रहा है, तो आप लोग डाइवोर्स ले सकते हो, वो ऑप्शन आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है, ठीक है। पर उसके लिए कोई क्रिमिनल एक्टिविटी वाला कोई भी कोई से के ऊपर में केस यहां पर आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा, उसको डीक्रिमिनलाइज यहां पर कर दिया गया, ठीक है। तो ये चीज आप लोग यहां पर याद रखना, क्योंकि क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार, अगर माइंड में कंफ्यूजन होगा तो फिर दिक्कतें देखने को मिलेगी, ठीक है। अब पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले आर्टिकल के बारे में मैं आप लोगों से बात करता हूं, इसके बारे में क्या क्या बातें हम लोग इसको समझेंगे। आप लोग ये बताइए, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि दुनिया में सबसे ज्यादा डिसे मतलब दुनिया में नहीं मतलब हमारे देश में कितने डिसेबल पर्सन देखने को मिलेंगे और दुनिया में लगभग कितने डिसेबल पर्सन है, अगर मैं आप लोगों से पूछूं हमारे देश में कितने और दुनिया में कितने आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो उससे आप लोग समझ पाएंगे। क्योंकि इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है, इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर यह है कि डिसेबिलिटी वाला सेक्शन भी दुनिया में काफी बड़ा आप लोगों को देखने को मिलता है। अक्सर हम लोग उसको इग्नोर करते हुए नजर आते हैं कि डिसेबल पर्सन बहुत सारे हैं दुनिया में, हम लोग उनके बारे में बात नहीं करते हैं, ठीक है। ग्लोबली अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर 1.3 बिलियन लोग जो हैं वो आज की डेट में जो एंटायर अगर आप लोग यहां पर देखोगे, जो अगर देखोगे 1.3 बिलियन पीपल जो हैं वो आज के डेट में किसी न किसी तरीके की आप लोग डिसेबिलिटी आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। और यहां पर उसमें से 80% जो है वो आप लोगों को देखने को मिलते हैं वो डेवलपिंग कंट्री में है, ठीक है। सबसे बड़ी बात देखो, देखो डेटा कैसे बता रहे हैं यहां पर, टोटल 1.3 बिलियन लोग जो हैं वो डिसेबल हैं आज की डेट में, ठीक है। 1.3 बिलियन लोग में से यहां पर अगर बात करें, मतलब एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं बहुत ही बड़ा सेक्शन आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रहा है, 1.3 बिलियन लोग, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग यहां पर, मतलब equivalent to the entire population of India, जितनी हमारे देश की पॉपुलेशन है वो 1.4 बिलियन समथिंग आप लोगों को देखने को मिलती है। यानी कि जितनी हमारे देश की पॉपुलेशन है इतना बड़ा तबका आज की डेट में दुनिया के अंदर में डिसेबल आप लोगों को देखने को मिलेगा किसी न किसी तरीके से। कितना बड़ा सेक्शन है आप लोग सोच लो, 140 करोड़ से भी ज्यादा लोग डिसेबल हैं आज की डेट में दुनिया में, ठीक है। इसमें से मैक्सिमम 80% लोग कहां रहते हैं, वो रहते हैं डेवलपिंग कंट्री के अंदर में, यानी कि जो देश जो है जो कहीं ना कहीं आप लोगों को बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे, फिर गरीब देश आप लोग बोल सकते हैं। और इसमें से भी सबसे ज्यादा खतरनाक काम क्या है, सत्तर परसेंट लोग जो है उनमें से रहते हैं रूरल एरिया के अंदर में, यानी कि गांव के अंदर में आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसका आप लोग अंदाजा लगाइए कि अगर एक पर्सन आज की डेट में आप लोग लड़ रहे हैं अपनी जिंदगी को संवारने के लिए, पर एक ऐसा इंसान, एक ऐसा पर्सन जो आज की डेट में समाज के अंदर में रह रहा है वो डिसेबल भी है, उसको आप लोग सोच के देखो वो किस तरीके से अपनी लाइफ जो है वो लीड करके चल पा रहा होगा। हम लोग अपने बारे में बात करते हैं, आप लोग जॉब लेने जाओगे आप लोगों को इमीडिएटली मिल जाएगी, कोई एक डिसेबल पर्सन है उसको जॉब नहीं मिलेगी, उसके बारे में हजार तरीके से इंसान सोचेगा कि ये काम नहीं कर पाएगा, क्या चलेगा, कैसे चलेगा, एक तरीके से मतलब एक अलग लेवल पर जाकर देखता है कि उनको अक्सर रिजेक्शन यहां पर देखने को मिलता है, ऐसा आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो इसके चलते यहां पर ये बातें की जाती हैं। अगर बात करें अगर डिसेबल पर्सन को आप लोगों को इंक्लूड करके चलना है इकोनॉमी के अंदर में, तो इसके बारे में बात की जाती है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। इंक्लूड करना डिसेबल पर्सन को इकोनॉमी के अंदर में जो हेल्प कर सकता है। अगर हम लोग बस सोच के देखो, मैंने अब कितना बोला, एक सौ चालीस करोड़ लोग जो हैं वो यहां पर है। ये बिल्कुल ऐसे ही है यार, जैसे हम लोग लड़कियों को अक्सर क्या करते हैं, हम लोग डिस्क्रिमिनेट करते हैं पैट्रियार्कल सोसाइटी में, हम लोग सोचते हैं कि लड़का ही बस काम करेगा, पर लड़की और लड़का अगर दोनों काम करें तो ये माना जाता है कि जीडीपी में एक बहुत ही बड़ा बूस्ट आएगा अगर दोनों मिलकर काम करेंगे। ऐसे ही अगर दुनिया में एक सौ चालीस करोड़ लोग यहां पर डिसेबल हैं और हम लोग उनको इग्नोर कर रहे हैं, अगर हम लोग उनको इकोनॉमी के अंदर में लेकर आते हैं तो सोचो उनकी इफिशियंसी का इस्तेमाल कर कर बोला जा रहा है, सीधा सीधा यहां पर लिखा गया है, आईएलओ ने बोल रहा है कि तीन से लेकर सात परसेंट तक का जो है हमारी जीडीपी जो है वो बढ़ सकती है। तीन से लेकर सात परसेंट तक का जीडीपी आप लोगों को इमीडिएटली इंक्रीज होती आ सकती है अगर किसी जो डिसेबल पर्सन है उनको हम लोग अपने समाज, अपनी सोसाइटी में इंक्लूड करके चलते हैं। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो इसका मतलब यह कि आप लोग बहुत सारे, तो आप लोग देखो हमारे जो सिपाही हैं, हमारे जो बेसिकली आर्मी के पर्सन हैं, एयरफोर्स नेवी जो सोल्जर्स हैं हमारे, वो किसी न किसी लड़ाई में जाने की वजह से डिसेबल हो जाते हैं। अक्सर अभी आप लोग देखो यूक्रेन के अंदर में लड़ाई चल रही है, अभी यहां पर जो यहां पर सीरिया के अंदर में जो लड़ाई चल रही है उसकी वजह से कितने पर्सन जो है वो डिसेबल होते हुए नजर आते हैं। तो वॉर के टाइम पर बहुत सारे लोग आप लोगों को डिसेबल नजर आते हैं। आप लोगों से मैंने डिस्कस किया था ना अभी बेसिकली मध्य प्रदेश के अंदर में भोपाल गैस त्रासदी, उस टाइम पर एक ये माना गया कि लगभग पैंतीस हजार लोग जो हैं वो एक ही रात में डिसेबल हो गए थे। इससे आप लोग अंदाजा लगा के देखो कि क्या इंपैक्ट यहां पर देखने को मिलता है। तो डिसेबल सेक्शन सोसाइटी के अंदर में जो है उसके बारे में हम लोग को सोचना चाहिए। और दोस्तों मैं आप लोगों को अगर सेंसस जनगणना के बारे में बात करता हूं जो कि लेटेस्ट है हमारे पास में, वो है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के हिसाब से हमारी पॉपुलेशन में अगर टोटल आप लोग देखोगे ऑल इंडिया लेवल पर अगर डिसेबल पर्सन के बारे में बात करो तो टोटल पॉपुलेशन का लगभग टू पॉइंट टू परसेंट पॉपुलेशन हमारी आप लोगों को डिसेबल देखने को मिलती है, ठीक है। तो डिसेबल पर्सन आप लोग देखते हैं। और सबसे ज्यादा खतरनाक बताए क्या इसमें, इसमें डिसेबल अगर बच्चों के बारे में मैं बात करूं जिनकी एज अगर जीरो से लेकर छह साल आप लोगों को देखने को मिलेगी, उनकी डिसेबिलिटी के बारे में बात करें तो ये लगभग सेवन पॉइंट सिक्स टू परसेंट आप लोगों को देखने को मिलता है। यानी कि मुझे वो एडिसन वाली बात आ गई, एडिसन की कहानी आप लोगों ने सुनी है ना, एडिसन के मम्मी जो है उसके पास में बेसिकली एक लेटर लेकर आता है एडिसन कि टीचर ने एक लेटर दिया है कि ये जो है अपनी मम्मी को दे देना। तो यहाँ पर वो मम्मी को लेटर देता है, तो मम्मी क्या करती है, उस लेटर को पढ़ती है और फिर बच्चा बोलता है कि इस लेटर में क्या लिखा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर यह बोला जाता है उसकी मम्मी के द्वारा कि इसमें लिखा है कि आपका बच्चा जो है वो बहुत ही ब्रिलियंट बच्चा है, उसको स्कूल में भेजने की जरूरत नहीं है, स्कूल उसके लिए नहीं बना है, वो बहुत ही एक ऐसा बच्चा है जो कि होनहार बच्चा है। तो यहाँ पर आगे चलकर एडिसन साहब जो है वो जिंदगी को एंजॉय करते हैं, अपनी इस चीज को अपने दिमाग में बैठा लेते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं और पढ़ते चले जाते हैं, पढ़ते चले जाते हैं अपनी जिंदगी में। और आगे चलकर आज के डेट में मैं उनकी कहानी सुना रहा हूं यहां पर बैठकर। तो इससे क्या समझ में आता है, इससे यह समझ में आता है कि अगर इंसान के माइंडसेट को जो है बेसिकली थोड़ा सा डाइवर्ट कर दिया जाए तो जो इंसान ये लगता है कि वो कुछ करने के लायक नहीं है, वही इंसान जो है वो फोड़ता हुआ नजर आएगा। उसके बारे में लोग जो है एग्जाम्पल देते हुए यहां पर नजर आएंगे। तो डिसेबिलिटी जो है वो रियलिटी में बॉडी में नहीं होती है। अगर मैं आप लोगों को बताऊं, डिसेबिलिटी बॉडी में तो कहने के लिए, क्योंकि जिस इंसान का मान लीजिए अगर आंखें काम नहीं कर रही उसके दूसरे सेंसेस इतने ज्यादा पावरफुल हो जाते हैं कि वो इंसान जो है वो देखने वाले से भी ज्यादा एक तरीके से ज्यादा इफेक्टिवली अपनी जिंदगी को लेकर चल पाता है। डिसेबिलिटी है हमारे माइंड के अंदर में। हम लोग क्या करते हैं, अगर किसी इंसान को हम लोग डिसेबल बोलते हैं ना, उससे ज्यादा डिसेबल तो हम लोग खुद हैं। बेचारे की तरीके से हम लोग इस इंसान को देखते हैं, उससे तो मोटिवेट होना चाहिए यार हम लोग को, वो इंसान जो है किस तरीके से अपनी जिंदगी जी रहा है कि हम लोग नॉर्मल इंसान भी होकर हम लोग इतने इफेक्टिवली अपनी जिंदगी नहीं जी पा रहे हैं कि वो इंसान जो है कंप्लीट बॉडी हो, कंप्लीट बॉडी में भी उसके कुछ ना कुछ पार्ट नहीं है और वो इंसान इतने शानदार तरीके से अपनी जिंदगी जी रहा है। तो वो हमारे माइंड की डिसेबिलिटी है, ना कि उस पर्टिकुलर पर्सन की बॉडी की डिसेबिलिटी है। क्योंकि यहां पर उदाहरण है, मतलब सोचकर देखो, एडिसन की मम्मी ने उसको बोला और फिर उस इंसान ने जब उनकी मां की डेथ हो गई, वो बक्सा बक्सा खोला जहां पर चिट्ठियां वगैरह पड़ी थी और फिर उस इंसान ने खोल के देखा, उसमें लिखा था कि ये बच्चा जो है कुछ नहीं कर पाएगा जिंदगी में, तो वो बंदा रो दिया। अगर उस टाइम पर उसकी मां उसको बता देती कि इसमें ऐसा कुछ लिखा है तो फिर क्या होता, पर उसकी मां ने वो चीजें छोड़कर खुद बैठकर वहां पर लोगों को अपने उसको बच्चे को पढ़ाना स्टार्ट किया और आज की डेट में मैं उसका उदाहरण दे रहा हूं बंदे का बैठकर आप लोगों को, ठीक है। तो ये होता है बच्चे की परवरिश उसके माँ बाप किस तरीके से करते हैं। आर्टिकल बताया था ना मैंने बच्चों की परवरिश के बारे में, तो यहां से आप लोग यहां पर चीजें समझ सकते हैं। तो अगर हम लोग समाज में उनको इंक्लूड करके चलना चाहें, यूनाइटेड नेशन में भी बात करते हैं right to the person with disability के बारे में। इवन हमारे देश के अंदर में कानून लेकर आएगा 2016 में, हम लोग पर्सन विद डिसेबिलिटी के बारे में जब बात करते हैं तो वो कानून भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है कि पहले डिसेबिलिटी की कंडीशन जो है सात हुआ करती थी, अब इनको बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। तो ये आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। ये एक स्टेट पीसीएस के अंदर में क्वेश्चन पूछा गया यहां पर रिसेंटली अभी, ठीक है। तो यहां पर मेडिकल कंडीशन जरूरी होती है उनके लिए, सबसे बड़ी बात तो कि मेडिकली उनको जो रिक्वायरमेंट होती है उनको मिलना चाहिए, पॉइंट नंबर वन। दूसरा, सोसाइटी में उनका एक्सेप्टेंस, मतलब एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं रहते हैं सोसाइटी में लोग, ये बहुत बड़ी कंडीशन यहां पर देखने को मिलती है। और मैं आप लोगों को बता दूं, कोई भी कोर्स अगर यहां पर हमारे एप्लीकेशन पर लॉन्च होता है, अगर आप लोग डिसेबल सेक्शन से आते हैं तो 50% आप लोगों को इमीडिएटली डिस्काउंट मिलता है। बस अपना सर्टिफिकेट जो है वो आप लोग शेयर कर दिया कीजिए जो यहां पर कस्टमर केयर टीम के अंदर में है, तो आप लोगों को कोई भी कोर्स अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो आप लोगों को डिस्काउंट यहां पर मिल जाएगा, ठीक है। खासकर जैसे upsc जैसे कोर्स हो गए, ये सारे जो भी ठीक कोर्स हैं जिनका प्राइस जो है थोड़ा सा ज्यादा लगता है आप लोग कई बार, तो आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पर इसका नेगेटिव फायदा मत उठाना, क्योंकि मुझे बहुत ही दुख हुआ जब बीपीएफ का कोर्स लॉन्च हुआ था उस टाइम पर जब पहली बार मैंने बात की तो वहां पर कईयों ने डिसेबल पर्सन उनके आसपास में कोई होगा उसका सर्टिफिकेट सेंड कर कर वहां पर एडमिशन ले लिया। मतलब इतनी गिरी हुई हरकतें भी मत करो यार कम से कम, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा नहीं है कि किसी को लूटा जा रहा है फिर कुछ ऐसी चीज हो रही है, मतलब सोच भी कैसे सकता है इंसान। और जबकि उसको घर से पैसे मिले, ये मुझे खुद ने पर्सन ने एक ने बात की थी मेरी, तो मुझे उसने बताया कि सर इस तरीके से ऐसी ऐसी कुछ चीजें हुई, मतलब टीम ने बात की, फिर मुझ तक पता चला वो चीज इस तरीके से पहुंची, मैंने बात की, मैंने कहा ऐसा कैसे, तो मतलब वो बोला कि कुछ मुझे पैसे मिले, कुछ मैं तुझे भी दे दूंगा और बाकी का एंजॉय कर रहा है उन पैसों को जाकर। समझ रहे हैं आप लोग, इतनी गिरी हुई हरकतें भी मत करना, क्योंकि जो इंसान ऐसा करेगा ना वो इंसान कभी सक्सेस हो ही नहीं सकता यार। जो इतना क्रिमिनल माइंड का इंसान है स्टार्टिंग में ऐसी हरकतें कर रहा है, मैं तो कभी नहीं चाहूंगा वो इंसान सक्सेस होकर किसी ऑफिस के अंदर में जाकर बैठे। जो यहां पर अपने घर वालों के घर, घर वालों के साथ में जो धांधली कर सकता है जो इंसान, वो मतलब वो लग रहा है कि किसी गवर्नमेंट ऑफिस में जाकर वो किसी को छोड़ेगा, वो तो इतना गिरा हुआ इंसान रहेगा, वो उसकी हड्डियां चूस लेगा यार समाज की, वहां पर हर जगह उसको आंखों में करप्शन भरा हुआ देखने को मिलेगा उसको। तो ऐसे इंसान तो गवर्नमेंट ऑफिस में कभी ना जाए, मेरी तो बद्दुआ लगे ऐसे इंसानों को कि हाँ वो तो भाई साहब करप्शन की बेइंतहा वो सीमाएं पार कर देगा जो अपने घर वालों के साथ में करप्शन कर रहा है, अपने माँ बाप की कमाई में करप्शन कर सकता है जो इंसान। आप लोगों को लगता है कि वो इंसान जो है वो मतलब देश के साथ में अच्छा करेगा कुछ, तो ये चीजें आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो डिसेबल सेक्शन जो है उसके लिए बहुत सारी सोसाइटी में स्कीम चलाई जाती है ताकि वो आगे आकर चल सके। तो डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए उनके साथ में, हेल्थ के लिए बेसिकली यहां पर चीजें होनी चाहिए और एजुकेशन में उनको सपोर्ट मिलना चाहिए, इंप्लॉयमेंट में सपोर्ट मिलना चाहिए जो हमारे देश के अंदर में बेसिकली किया भी जाता है, ठीक है। तो इसके साथ में चल के और जो जो भी उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता है उसके खिलाफ एक्शन भी लेने चाहिए। कई सारे स्टेट ऐसे हैं जो कि बराबर प्रॉपर स्कीम चला रहे हैं यहां पर उसके लिए, ताकि सोसाइटी में जो इनइक्वलिटीज होती है इवन उसके लिए काम किया जा सके। मेक द राइट, एक तरीके आप लोग सोच के देखो, अगर किसी डिसेबल पर्सन को हम लोग एक तरीके से उसको इतना कंफर्टेबल फील करा दें, सारे आसपास में जो चीजें देखने को मिले, उसको ये लगे ही ना कि यार मैं इनसे डिफरेंट हूं, ऐसा ही लगने लगे तो कितना अच्छा देखने को मिलेगा। पर ये चीजें हम लोग करने के लिए तैयार नहीं होते हैं, ठीक है। तो इन चीजों को आप लोग समझ सकते हैं, ये बेसिक आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल बेसिकली लगा, इसके बारे में कुछ बातें आप लोग यहां पर याद रखना, कंफ्यूजन आप लोगों को इसको लेकर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे जो आर्टिकल होते हैं ना वो आप लोगों को बेसिकली एक समाज का आईना आप लोगों के सामने लेकर आते हैं, ठीक है, कि किस किस तरीके से हमारा समाज कैसे चल रहा है, तो कैसे हम लोग उसको इंप्रूव कर सकते हैं। डिसेबल सेक्शन समाज के अंदर में है, हम लोग एक ऐसे समाज में रहते हैं वहां पर लड़का भी है लड़की भी है, ठीक है, वहीं पर जीव जंतु भी है, सारी चीजें आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेगी। उसी समाज के अंदर में हम लोग रह रहे हैं, तो क्यों ना हम लोग उस समाज को कुछ इस तरीके से लेकर चलें ताकि एक इफेक्टिव रिजल्ट हम लोग ग्राउंड लेवल पर लेकर आ सकें। उस समाज के किसके अंदर में कमियां खामियां किसके अंदर नहीं होती है, ठीक है, हर एक इंसान के अंदर में कमियां खामियां आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो क्यों ना हम लोग उन चीजों को इंप्रूव करने की कोशिश करें जिसके अंदर में कमियां खामियां है, तो वो चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो यहां पर जो भी हम लोग चीजें उनके साथ में कुछ ना कुछ गलत करते हुए नजर आते हैं तो उसके ऊपर काम करने की जरूरत है। तो सबसे बड़ी बात है जो यहां पर बोली जाती है वो यही है जो मैंने आप लोगों को बताई है, कहीं ना कहीं ये आप लोग चीजें याद रख सकते हैं, ठीक है। दिसंबर थर्ड जो है वो रिकॉग्नाइज किया है international day of person with disability, यानी कि कल का दिन, तो इसलिए यहां पर इसके अंदर में चीजें देखने को मिलती है। तो अपने देश के अंदर में कितनी पॉपुलेशन डिसेबल है, ये नेशनल स्टेटिकल ऑफिस के द्वारा डिक्लेयर डेटा मैंने आप लोगों को यहां पर बताया, याद रखना। एजुकेशन में चैलेंज है उनको, जॉब में चैलेंज है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन। अच्छा एक इंटरेस्टिंग और याद रखना जो यहां पर आर्टिकल के अंदर ही मेंशन है, आर्टिकल 41 आप लोग यहां पर जरूर याद रखना। Directive principle of state policy जिसको आप लोग डीपीएसपी बोलते हो, उसका आर्टिकल 41 हमारे देश के अंदर में directive principle of state policy किस पार्ट के अंदर में जरा बताइए। उसका आर्टिकल 41 यहां पर फोकस देता है डिसेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी को कैसे हम लोग इंप्रूव करने के बारे में बात कर सकते हैं। तो आर्टिकल 41 डीपीएसपी का एम्फेसाइज करता है कि right to person with disability, तो ये चीज आप लोग यहां पर याद रखिएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग यहां पर देखने को मिल सकता है। तो आर्टिकल 42 किसके बारे में था आप लोगों ने बताया भी था, मैंने डिस्कस भी किया था। आर्टिकल 44 किसके बारे में था ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। आर्टिकल 40 किसके बारे में था ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। जरा रिवीजन कर लो आप लोग, देखता हूं आप में से कौन इसको सही बताता है, ठीक है। आंसर दो, मजा आता है मेरा देख के कि हाँ कितनी चीजें आप लोग रिकॉल कर पा रहे हो, क्योंकि दोस्तों जो चीजें आप लोग रिकॉल कर लोगे ना इस बात के बारे में याद रखना, आप लोग उसको हमेशा एग्जाम के अंदर में कभी भी आप लोग उसके ऊपर में डाउट नहीं रहेगा, क्योंकि इतनी बार आप लोग उसको रिकॉल कर चुके होंगे, ठीक है। पार्ट फोर में डीपीएसपी आप लोगों को देखने को मिलता है आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक का, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो आर्टिकल 41 जो है वो डिसेबल सेक्शन के बारे में बात कर रहा है आप लोगों से, ठीक है। तो याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां पर ये। यूनिफॉर्म सिविल कोड 40 के 44 के बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी, पंचायती राज सिस्टम के बारे में बात की थी, मैटरनिटी लीव के बारे में 42 के बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी। तो आर्टिकल जो है फंडामेंटल राइट वाले और जो यहां पर बात करता हूं मैं आप लोगों से डीपीएसपी वाले, ये तो याद हो जाने चाहिए उंगलियों के ऊपर में आप लोगों के, ताकि कोई पूछे तो फटाफट निकल कर आए, ठीक है। तो ताकि कोई भूले ना। आप लोगों को याद होगा मैंने वो भी बात की थी आप लोगों से, बेसिकली जो आर्टिकल 50 के बारे में सेपरेशन ऑफ पावर भी आप लोगों से मैंने डिस्कस किया था, ठीक है। तो याद रखना ये सारी की सारी चीजें रिपीटेडली होती रहती हैं। तो यहां पर अभी आर्टिकल 41 के बारे में बात की गई है और कई सारी गवर्नमेंट स्कीम के बारे में बात करें, जैसे यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिटी पोर्टल हमारे देश में बनाया गया है, ठीक है। एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन चलाया गया, दीनदयाल जो दीनदयाल डिसेबल रिहेबिलिटेशन सेंटर लेकर आए गए हमारे देश के अंदर में। डिसेबल को कैसे एड सपोर्ट प्रोवाइड कराया जा सकता है, नेशनल फेलोशिप स्टूडेंट्स के लिए जो डिसेबल स्टूडेंट है उनके लिए चीजें प्रोवाइड कराई गई। तो हेल्थ, एजुकेशन, इंप्लॉयमेंट, और यहां पर सबसे खतरनाक चीज पता है क्या होती है, हमारे पास में डेटा नहीं रहता है। आप लोगों को एक छोटी सी मैं सजेशन दूंगा, अगर आप लोग मानोगे तो अच्छा रहेगा। आप लोग जो भी आप लोग जो भी एग्जाम जो भी तैयारी करें ना किसी भी एग्जाम को लेकर आप लोग चाहे, ठीक है, एक कोशिश किया करो वहां पर अपने पास में एक सीट तैयार करके रखा करो कि जो भी आप लोग सब्जेक्ट पढ़ रहे हो अगर उसके क्वेश्चन आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हो तो उसमें कितना इंप्रूवमेंट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। जिस टॉपिक को आप लोग पढ़ रहे हो, मान लीजिए वहां पर टॉपिक आ गया आप लोगों का फंडामेंटल राइट, क्या आप लोग उसका क्वेश्चन आ रहा है तो उसको अटेम्प्ट कर पा रहे हो? डीपीएसपी वाला आ गया, फंडामेंटल ड्यूटी वाला आ गया, या प्रेसिडेंट आ गया, पार्लियामेंट आ गया, अगर क्वेश्चन आप लोग अटेम्प्ट कर पा रहे हो तो अच्छा है, क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे तो आप लोगों को फिर से रिविजिट करने की जरूरत है उस चीज को, तुरंत जाओ उसको रिविजिट करके आओ यहाँ पर और क्वेश्चन के बैक एंड में जाकर आप लोग स्टडी करो। तो ये चीज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये चीज आप लोगों को ढंग से लेकर चलना है, ठीक है। आई होप कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आ गई होगी। तो यहां तक कोई डाउट आप लोगों के मन में नहीं रहना है। तो डिसेबल सेक्शन को कैसे कैसे हम लोग लेकर चल सकते हैं, तो उसके ऊपर ये पूरा का पूरा आर्टिकल था। अगर कोई डाउट है तो बताइए, और नहीं डाउट है तो बहुत बढ़िया, बढ़ते जाइए, रुकने को किसने बोला है, जिंदगी का नाम है बेसिकली बढ़ते रहना, चलती का नाम गाड़ी आप लोगों ने सुनी होगा, ठीक है। तो ये बीच समझना। एक चीज और याद रखना, पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट था जो मैंने आप लोगों को बताया कि अगर डिसेबल पर्सन को प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में इंक्लूड करके चलते हैं तो 3 से 7% हमारी जीडीपी जो है वो इमीडिएटली बढ़ती यहां पर नजर आएगी। ये एक तरीके से सोशल इंक्लूजन की आप लोग यहां पर बात कर रहे हैं कि सोसाइटी में सबको इंक्लूड करके चलना, मानिए सबका साथ सबका विकास, वो वाली बातें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि आप लोग यहां पर समझ सकते हैं और इसको लेकर आप लोगों के मन में कोई डाउट भी अब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए कोई भी डिसेबल पर्सन मिला करे सैल्यूट किया करो बंदे को यार, वो इस तरीके से अपनी जिंदगी जी रहा है। और हम लोग जो है जरा सी देर में टेंशन में आ जाते हैं, जरा सी कोई चोट फेट लग गई यार ये क्या हो गया, हमारी जिंदगी बर्बाद हो गई। नहीं गुत्ती गाना है जिंदगी बर्बाद हो गया, तुमको कुछ आता ही नहीं है, तुमसे कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। तो वो वाली बातें आप लोग यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसलिए जिंदगी को थोड़ा सा अच्छे लेवल पर जीने की कोशिश करो तो सारी चीजें आप लोग इंप्रूवमेंट होती हुई नजर आएगी, ओके। तो यहां पर हम लोग बात करेंगे अपने देश के first president of India. First president of India का नाम क्या था आप लोग बताइए, ठीक है। फर्स्ट जो टेम्परेरी प्रेसिडेंट बने थे उनका नाम आप लोग बता दीजिए पहले। मैं मैं या मैं सोचता हूं कि हाँ मुझे मतलब एक तरीके से कि हाँ आप लोग उनको याद रख पा रहे हैं। First temporary president of India, feedback दे दिया करो, ठीक है, बताते रहा करो जैसे जैसा आप लोगों को लग रहा है, जितने एटलीस्ट लाइव होते हैं उतने लोग एटलीस्ट जो है अपना फीडबैक दे दिया करो, ठीक है। जो बाद में देखते हैं उनकी तो अलग ही बात होगी, आप लोग जो लाइव देख रहे हैं एटलीस्ट वो तो कम से कम फीडबैक देते रहा करो अपना कि हाँ आप लोगों को चीजें पसंद आ रही है, ठीक है। तो ये आप लोग काम किया करो। बाकी यहाँ पर फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन थे हमारे देश के? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अच्छा, उससे पहले जो टेम्परेरी प्रेसिडेंट बने थे उनका नाम आप लोगों को बताना है, वो उनका नाम आप लोग बताइए, देखता हूं कौन बताता है, ठीक है। तो यहां से आप लोगों के लिए मैं कुछ और बातें करूंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज है ना दोस्तों, वो आप लोगों के एग्जाम के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा, डायरेक्ट उससे क्वेश्चन आते हुए आप लोगों को नजर आते हैं। और खासकर जो हमारे फ्रीडम फाइटर हैं उनके बारे में बात करूं, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है, तो ये याद रखना, प्राइम मिनिस्टर नहीं पूछ रहा हूं, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू कौन लिख रहे हैं, ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के हम लोगों के वो टेम्परेरी प्रेसिडेंट के तौर पर यहां पर उनको लिया गया था, ठीक है। और ये प्रैक्टिस हम लोगों ने किस देश से ली है कि हम लोग किसी सीनियर पर्सन को टेम्परेरी टाइम पर ये कर देंगे और फिर उसमें से चूज कर लेंगे। ये प्रैक्टिस किस देश से हम लोगों ने ली है जरा बताइए, देखता हूं कौन सही बात यहां पर बताता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट बातें जो है मैं आप लोगों से वो डिस्कस करूंगा, वो थोड़ा आप लोगों को याद रखना। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है doctor Rajendra Prasad first president of India थे, ठीक है, जिनकी बर्थ एनिवर्सरी जो है वो थर्ड दिसंबर को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। यानी कि आज ये पिक्चर क्यों आई है, क्योंकि थर्ड दिसंबर को उनकी अभी यहां पर वन थर्टी नाइन्थ बर्थडे जो है वो उनका सेलिब्रेट यहां पर किया गया। जब इनका नेक्स्ट ईयर वन फोर्टीथ बर्थडे होगा तो ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि फिर और क्वेश्चन बनने के चांसेस यहां पर बन जाते हैं, ठीक है।
तो इनका जो जन्म है वो बिहार के अंदर में हुआ था। सोचो देश के पहले प्रेसिडेंट जो हैं वो बिहारी थे, यानी कि बिहार से निकल कर आए थे, तो ये समझ सकते हैं। तो देश के अंदर में सबसे ज्यादा प्राइम मिनिस्टर कहां से निकल कर आए, थोड़ा सा ये भी याद रखिएगा। आगे चलकर फिर इन्होंने यहाँ पर जो बेसिकली कॉलेज के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर इनके द्वारा बेसिकली जब एजुकेशन के बारे में बात करते हैं तो कोलकाता प्रेसिडेंसी कॉलेज जो है उन्नीस सौ जो बेसिकली यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा 1902 के अंदर में लगभग इनके द्वारा यहाँ पर ज्वाइन किया गया, ठीक है। 1984 में यहाँ पर ये पैदा हुए थे, ठीक है, वो सॉरी 19 बोल रहा हूँ, 1884। <laughs> तो इसके चलते फिर आगे चलकर यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा गांधी जी के साथ में इनका एसोसिएशन हुआ और चीजों को आगे लेकर चले काफी शानदार तरीके से। अनटचेबिलिटी के लिए इन्होंने काफी ज्यादा फाइट की उस टाइम पर, ठीक है। सत्याग्रह मूवमेंट के साथ में भी गांधी जी के साथ में इंक्लूड चले। इवन रॉयल्ट एक्ट जिसको जलियांवाला बाग के बाद में जो एक तरीके से उसके बेसिस पर जो मैसेकर देखने को मिलता था, वहां पर भी इनके साथ में गांधी जी के साथ में मिलकर इन्होंने काफी क्लोज तरीके से यहां पर काम किया। इवन आप लोगों को पता है नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट हमारे देश के अंदर में चलाया गया था, तो उसमें भी यहां पर इनके द्वारा काफी बड़ा कंट्रीब्यूशन अपना यहां पर दिया गया। यानी कि टाइम टू टाइम आप लोगों को देखने को मिलेगा इनका कंट्रीब्यूशन यहां पर काफी लार्ज स्केल पर देखने को मिलेगा। ऑफिशियली ज्वाइन की इनके द्वारा कांग्रेस 1902 में यहां पर बेसिकली कॉलेज पहुंचे और फिर ऑफिशियली 1911 में इनके द्वारा कांग्रेस ज्वाइन कर ली गई थी, ठीक है। तो यहां पर कांग्रेस का सेशन भी इनके द्वारा प्रेजाइड किया गया, ठीक है। तो इनके द्वारा 1934 में जो बॉम्बे सेशन है इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तो यहां पर इनके द्वारा प्रेजाइड किया गया, तो ये भी आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर कई सारे और भी इंसिडेंट हैं इनके बारे में। आगे अगर आप लोग बात करेंगे जैसे कमिटीज या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर मैंने बात की थी, एडहोक कमेटी, ये आप लोग यहां पर याद रखिएगा। नेशनल फ्लैग से रिलेटेड बात करें, कमेटी रूल ऑफ प्रोसीजर के बारे में बात करें, फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी के बारे में बात करें, ये सारी और स्टीयरिंग कमेटी मैंने आप लोगों से डिस्कस की थी, वो यहां पर इनके साथ में आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछा है तो आप लोगों को यहां पर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो बहुत सारे जो भी यहां पर एक तरीके से तो महात्मा गांधी जी के द्वारा जो भी यहां पर जो कानून एक तरीके से जो एक जो प्रोग्राम चलाए गए उनमें इन्होंने बढ़ चढ़कर एक तरीके से पार्टिसिपेट किया, तो काफी कनेक्टेड आप लोग यहां पर इनको देख सकते हैं महात्मा गांधी जी के साथ में, ठीक है। इसीलिए हमारे जो बेसिकली सबसे अच्छी बात क्या लगी, जैसे ये प्रेसिडेंट बने थे, आप लोगों को ये बात याद रखनी है, इन्होंने तुरंत जो है इंडिपेंडेंट रहने की बात की थी और इन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया था ताकि इंडिपेंडेंट तरीके से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को यहां पर ये लीड करके चल सकें, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जब ये प्रेसिडेंट बने तो किसी पॉलिटिकल पार्टी के आप लोगों को नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो कई बार इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में आप लोगों से पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में आप लोग एटलीस्ट आइडिया रख सकते हैं, ठीक है। तो कल को अगर क्वेश्चन बने तो कहने का मतलब यह है कि कंफ्यूजन आने का नहीं है भैया, ठीक है। कंफ्यूज आओगे तो फिर दिक्कत में पड़ जाओगे, तो इसलिए कंफ्यूजन को यहीं पर ही छोड़ के देकर जाना है, ठीक है। आइए अब जो आर्टिकल भरे पड़े हैं आज के इलेक्शन के बारे में, तो थोड़ा सा उसके बारे में भी आप लोग की जो है नजरें आप लोग की ढला देते हैं, ठीक है। क्योंकि इलेक्शन जो है अभी पांच राज्य के देखने को मिले, एक राज्य का अभी जो है रिजल्ट नहीं आया, बाकी चार राज्यों का रिजल्ट यहां पर आप लोगों को देखने को मिला है। तो उन चार राज्यों का जो रिजल्ट आया उसमें धूम मचाई है किसके द्वारा, भारतीय जनता पार्टी के द्वारा यहां पर धूम मचाई गई है। तो उसी के चलते यहां पर कई सारे आर्टिकल यहां पर लिखे गए, क्योंकि यहां पर जिस तरीके से इसको देखा जा रहा था, यह देखा जा रहा था कि ये जो इलेक्शन है, ये इलेक्शन को यहां पर लोग किस तरीके से देख रहे थे।
इन इलेक्शन को लोग इस तरीके से देख रहे थे कि ये एक सेमीफाइनल है। सेमीफाइनल का मतलब क्या होता है कि इसके बाद में अब आप लोगों को 2024 में जो है वो फाइनल देखने को मिलेगा। तो सेमीफाइनल जीत लिया है यहाँ पर बीजेपी ने, आप लोग ऐसा बोल सकते हो। एक शानदार मेजोरिटी के साथ में यहाँ पर ये जीत कर आए हैं, मतलब फुल मेजोरिटी के साथ में यहाँ पर सरकार बनाई है। पर लेकिन यहाँ पर कई सारे चीजें किस तरीके से देखी जा रही है, जो यहाँ पर आर्टिकल के अंदर भी मेंशन किया गया कि ये कहीं ना कहीं एक तरीके से जो आइडियोलॉजी एजेंडा है और जो हिंदू नेशनलिज्म के बारे में यहाँ पर ये बात करें कि उसको बढ़ोतरी यहाँ पर दी जा रही है, यानी कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है उसको साथ में लेकर चलने की कोशिश नहीं की जा रही है, एक तरीके से मेजोरिटी के ऊपर फोकस दिया जा रहा है। मतलब क्या इसका कहने का इस आर्टिकल के अंदर में आर्टिकल वाले ये कहना चाह रहे हैं कि आज की डेट में हमारे देश के अंदर में जो हिंदू हैं वो काफी मेजोरिटी में है, ठीक है, पर लेकिन दूसरी जो कम्युनिटी हो गई वो काफी एक तरीके से कम आप लोगों को देखने को मिलती है। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे अभी यहां पर बिहार के अंदर में आप लोगों को पता है उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहां पर जनगणना टाइप में करवाया, बेसिकली अपना खुद का सर्वे करवाया, तो उन्होंने बैकवर्ड कम्युनिटी को वहां पर पकड़ लिया कि बैकवर्ड कम्युनिटी को साथ में लेकर चलेंगे, तो उनका फोकस बैकवर्ड कम्युनिटी के ऊपर आ गया पूरा, वो एससी और एसटी को साथ में लेकर चल ही नहीं रहे फिर वहां पर, ठीक है, तो पूरा वोट बैंक उसके बेसिक उसके बेसिस पर वे पॉलिसी बनाएंगे क्योंकि वहीं से उनको जीत कर आना है। तो ऐसे ही अगर पर्टिकुलर एक मेजोरिटी को आगे लेकर चलते हैं तो जो डाइवर्स कंट्री है उसमें कहीं ना कहीं माइनॉरिटी को हम लोग पीछे छोड़ देते हैं। और आर्टिकल 19 और आर्टिकल 30 जो है हमारे संविधान का, वो माइनॉरिटी के ऊपर फोकस करता है कि भाई साहब माइनॉरिटी को भी उनके अधिकार मिलने चाहिए। तो यहां पर कहीं ना कहीं दूसरों का भी रिप्रेजेंटेशन है तो उनको भी साथ में लेकर चलना चाहिए। ये बातें एक तो बताने की यहां पर बात की जा रही है, ठीक है। दूसरा यहां पर अगर बात करें, आप लोगों को देखने को मिलेगा एक करिश्मेटिक लीडर है प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब, यानी कि अकेले इंसान के नाम पर वो जो है जीत दिलाते हुए चले जाते हैं, यानी कि लोग जो है उस पर फोकस ही नहीं करते हैं कि स्टेट में कौन यहां पर बेसिकली रूल करने वाला है, स्टेट में कौन इंसान डील करने वाला है, यानी कि इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है प्राइम मिनिस्टर साहब और उनके बेसिस पर आप लोगों को यहां पर ग्राउंड लेवल पर रिजल्ट पे रिजल्ट आते हुए नजर आते हैं। तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। इसको कहते हैं कि एक तरीके से एक तरीके से उन्होंने स्वाइप कर दिया चीजों को कंप्लीटली, ठीक है। तो यहां पर एक इंसान के नाम पर तो करिश्मेटिक लीडर है और लोग ट्रस्ट भी कर रहे हैं यहां पर, तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। और उनका एजेंडा भी कुछ इस तरीके से रहता है, जब यहां पर वोटिंग के उसमें कंपेन किया जाता है तो वो यहां पर उस टाइम पर यह बोला जा रहा है कि उस टाइम पर वो भूल जाते हैं कि वो देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, इतने इतने सदकर कंपेन करते हैं कि उस टाइम पर बिल्कुल इनका पूरा फोकस रहता है। सीखना चाहिए आप लोगों को भी यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब से कि जब आप लोग किसी काम पर फोकस करें तो वो भूल जाओ कि दूसरा क्या है, बस उसी पर फोकस करना है, ठीक है। तो आप लोग भी अपनी पढ़ाई को ऐसे ही तरीके से लेकर चला करो, ठीक है। तो यहां पर इन्होंने दूसरी बात क्या की, पूरा का पूरा फोकस जो है अब की बार अगर बात करें कहीं ना कहीं ओबीसी को लेकर घूमता हुआ नजर आया। जैसे राहुल गांधी साहब जो है वो ओबीसी के बारे में कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने बोला कि कोई कास्ट नहीं है तो ओबीसी कास्ट है, तो वो नहीं कास्ट वाला मुद्दा काफी ज्यादा उठाया गया था आपके बार के इलेक्शन में, अगर आप लोगों ने यहां पर हमारे नेताओं के भाषण सुने हो, ठीक है। तो यहां पर कहीं ना कहीं अगर यहां पर इस तरीके से जो एक इन्होंने बोला कि दिक्कत वाली बात क्या है, दिक्कत वाली बात यहां पर यह देखने को मिलती है, अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ये इस तरीके से जीत कर आती है कि वो सेंटर के नाम लेकर और स्टेट में जीत जाती है। मतलब हमारे देश के अंदर में 28 स्टेट है, पर लेकिन स्टेट के मुद्दों पर बात नहीं करते हुए अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जीत कर आ जाती है तो कहीं ना कहीं दिक्कत कहां पर देखने को मिलता है? दिक्कत यहां पर देखने को मिलता है कि पर्टिकुलर स्टेट की जो बेसिकली प्रॉब्लम्स है उनको इग्नोर कर दिया गया और यहां पर इलेक्शन किसके बेस पर खेला गया? इलेक्शन खेला गया सेंटर के लीडर के ऊपर में। तो ये कहीं ना कहीं लोकल जो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा देता है। अगर सेंटर के लीडर को लेकर यहां पर इस तरीके से रिजल्ट निकल कर आते हैं तो ये लीडरशिप का इशू देखने को मिलेगा कि चीफ मिनिस्टर पर ट्रस्ट नहीं है किसी का भी, वो प्राइम मिनिस्टर के फेस को देखकर यहां पर वोट दे रहे हैं। तो इसमें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी यहां पर जो कांग्रेस आ रही, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा पता था छत्तीसगढ़ के अंदर में काफी ट्राइबल कम्युनिटी है, तो ट्राइबल कम्युनिटी के लिए ही कई सारे प्रोग्राम वहां पर लॉन्च किए गए, ठीक है। तो यहां से एक चीज तो यह है कि चलो ट्राइबल कम्युनिटी को यहां पर सपोर्ट मिल गई, पर लेकिन दूसरा मुद्दा यहां पर यह भी देखने को मिलेगा कि क्या इलेक्शन के नाम पर ही यहां पर प्रोग्राम आने चाहिए अगर हमारे देश के अंदर में आप लोग बात करें, या फिर उस कम्युनिटी के बारे में हम लोग को हमेशा सोचना चाहिए क्योंकि वो सोसाइटी का पार्ट है, या फिर ये देखेंगे कि यहां पर ट्राइबल कम्युनिटी ज्यादा है तो उसके बेसिस पर हम लोग को वोट के लिए यहां पर चीजें लॉन्च कर देनी है। तो ये भी एक तरीके से सोचने वाला मुद्दा यहां पर दोस्तों नजर आता है। यानी कि अगर मैं यहां पर यह बोलने लगूं कि हाँ यार उन्हीं लोगों को यहां पर पढ़ाया जाएगा बेसिकली कि यहां पर जो लोग जो है जिससे मुझे फायदा हो सकता है, ठीक है, तो फिर तो एक तरीके से एक टीचर होने का कोई मतलब बनता नहीं है, क्योंकि टीचर के लिए तो जो बच्चा सामने बैठा हुआ है क्लास का, हर एक बच्चा जो है वो बिल्कुल इक्वल है, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो चाहे वो किसी भी एज का हो, अगर वो पढ़ने आया कुछ समझने आया तो सबको इक्वल ट्रीटमेंट यहां पर मिलना चाहिए। पर लेकिन यहां पर हमारे नेता ऐसा नहीं करते हैं, वो यहां पर देखते हैं कि वोट कहां से ज्यादा मिलेगी। मतलब नेता जो है एक्सपेक्टेशन हम लोगों की ये रहती है कि नेता जो है मम्मी पापा की तरह काम करे, कि सारे के सारे बच्चों को जो है वो इक्वल ट्रीटमेंट दे जैसे कि हमारे पेरेंट्स देते हैं, उनके लिए सारे के सारे बच्चे जो हैं वो इक्वल आप लोगों को देखने को मिलेंगे, चुन्नू मुन्नू गुन्नू टुन्नू। पर लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर वोट बैंक का खेल सारा खेला जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। इनसे क्या सीख सकते हैं पॉलिटिशियन से आप लोग थोड़ा सा अगर सीखना चाहिए, <laughs> हालांकि ये थोड़ा डिफरेंट है, पॉलिटिशियन से आप लोग ये सीख सकते हैं कि अगर आप लोग ये देखें कि आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जिस पुराने पेपर को एनालिसिस करो और जिस सब्जेक्ट में से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी सब्जेक्ट पर फोकस करो, ठीक है, और जिसमें से कम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उस सब्जेक्ट को आप लोग इग्नोर कर सकते हो। <laughs> तो आपके पॉलिटिशियन भी आप लोगों को बहुत कुछ सिखा कर जाते हैं, है कि नहीं? तो ये आप लोग ये समझ सकते हो। पर लेकिन मेरा मानना ये रहेगा यूपीएससी आप लोगों के साथ में खेला खेल देती है, आप लोग जिस सब्जेक्ट को छोड़कर गए अगले साल उसी सब्जेक्ट से क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ली जाती है। तो इसलिए यहां पर आप लोगों को एक बैलेंस अप्रोच लेकर चलनी पड़ेगी, जो कि गांधी जी वाली पूरी सोसाइटी को साथ में लेकर चलना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहां पर समझ सकते हो। तो घुमा फिरा कर यह है कि कहीं ना कहीं हमारे देश के अंदर में जो मुझे लगता है पर्सनली क्या होना चाहिए, एक तो गवर्नमेंट किसी की भी बने, एक मेजोरिटी की बननी चाहिए गवर्नमेंट, ठीक है, मतलब मेजोरिटी होनी चाहिए क्योंकि वो इतनी मतलब खींचतान होती है जिसकी कुछ हद नहीं है, इतनी दिक्कत यहां पर देखने को मिलती है। दूसरा इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है, जो कंपेन किए जाए हमारे देश के अंदर में इलेक्शन के टाइम पर, उन कंपेन के अंदर में रियल मुद्दों को यहां पर उठाना चाहिए, ना कि एक दूसरे की टांग या धोती खींचते हुए यहां पर नजर आए। वो सबसे ज्यादा घटिया चीज मुझे देखने को मिलती है। यानी कि मुद्दे होने चाहिए, आप लोग एजुकेशन कैसे प्रोवाइड कराओगे, आप लोग हेल्थ सर्विस कैसे प्रोवाइड कराओगे, एजुकेशन के बाद में आप लोग लोगों को इंप्लॉयमेंट कैसे प्रोवाइड कराओगे, किस तरीके से आप लोग इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है वो डेवलप करने वाले हो, मतलब उन मुद्दों के ऊपर होना चाहिए कि वुमेन इंपावरमेंट के लिए क्या कर रहे हो आप लोग यहाँ पर, जो हमारी सोसाइटी आगे बुजुर्ग होगी क्या उसके लिए कोई पॉलिसी आप लोग लेकर आ रहे हो यहाँ पर, किस तरीके से आप लोग चीजों को लेकर चल रहे हो। तो यहाँ पर ये मुद्दे छोड़कर हम लोग क्या करने लगते हैं हमारे आज के डेट में, वो गिनने लगते हैं कि हाँ वो ये कर रहा है, ये ये कर रहा है, वो सब चीजें चलने लगती है, जो कि यहाँ पर काफी ज्यादा गलत चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक मुस्लिम एक मुस्लिम लीडर है, वो बेसिकली मुस्लिम कम्युनिटी के ऊपर कूदते रहते हैं, एक हिंदू लीडर है वो हिंदू कम्युनिटी के ऊपर कूदते रहते हैं। मतलब हम लोग एक देश के अंदर में रह रहे हैं, यूनिटी इन डाइवर्सिटी हम लोग जब बोलते हैं तो क्या हमारे पॉलिटिशियन के अंदर में वो यूनिटी इन डाइवर्सिटी देखने को मिलती है? एक पेरेंट जो है वो सुबह खुद जो है वो आठ बजे उठ रहे हैं, बच्चों कह रहे हैं तुम पांच बजे उठ जाओ, क्या ये पॉसिबल है? बच्चा कहेगा खुद तो सुधर जाओ पहले, मुझे बाद में सुधार लेना। तो अगर यहां पर खुद माँ बाप ही नहीं सुधर रहे हैं, पेरेंट्स ही नहीं सुधर रहे हैं, तो आप लोगों को एक्सपेक्टेशन लग रही है कि बच्चे सुधरने वाले हैं। अगर हमारे पॉलिटिशियन ही यूनिटी एंड डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है तो आप लोगों को लगता है कि हमारी जनता जो है उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार रहेगी। तो कहीं ना कहीं जब हमारे जो पॉलिटिशियन, जो हमारे लीडर हैं, वो यहां पर कहीं ना कहीं पर्टिकुलर कास्ट कम्युनिटी के ऊपर यहां पर कमेंट करते हुए नजर आते हैं, तो इसकी वजह से हमारे समाज के अंदर में जो सुन रहे हैं, सोच रहे हैं, उसको चौबीस घंटे देख रहे हैं, न्यूज़पेपर उनकी वीडियो चला रहे हैं, तो हमारे माइंड में क्या चलेगा उसके बारे में हम लोग समझ सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये फील करनी पड़ेगी हमारे पॉलिटिशियन को भी कि वो एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन है और उनको अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी समझकर अपना काम करना पड़ेगा। आप लोग ही क्या रहे इसके बारे में, आप लोग कैसे देखते हो, आप लोग ये चीज समझ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें हैं और इससे में सबसे बड़ा चेंज पता है कहां से आएगा? ये सबसे बड़ा चेंज लेकर आ सकता है तो वो है only and only education. Education एक ऐसा हथियार है जो बिना किसी को मारे इंसान को क्या उस पूरे सिस्टम को एक तरीके से सुधार सकता है और एक सिस्टम को चेंज कर सकता है, ठीक है। तो यहां से आप लोग समझो तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां पर, जो कि कहीं ना कहीं एक एजुकेटेड इंसान होना, वो सही और गलत में फर्क करना, ये इंसान की कॉमन सेंस होना। और कई बार तो आप लोग ये भी बोलते हैं कि पढ़ा लिखा इंसान ही थोड़ी ना जरूरी है कि वो इंसान जो है बेसिकली समझदार होता है। समझदार जो होती है वो पढ़ाई लिखाई से नहीं आती है। मैं आप लोगों को बता दूं, पढ़ाई लिखाई समझदार में एडिशन का काम करती है। एडिशन मतलब जो आप लोग पढ़ रहे हैं, जो आप लोग समझ रहे हैं, उसको और इंप्रूव कर देगी। पर कोई ये बोले कि समझदार बस पढ़ा लिखा ही होता है, तो वो चीज नहीं है। पर हाँ, मुझे ये लगता है कि एटलीस्ट इतना जरूर करना चाहिए जो हमारे देश के अंदर में चेंज आना चाहिए। जो पॉइंट आप लोग लिख भी सकते हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग रखना इनको याद। जो मुझे पर्सनली लगता है, एक तो कम से कम हम लोग अपने जो पॉलिटिशियन है उनकी एजुकेशन फिक्स कर देनी चाहिए कि इतना तो कम से कम पढ़ा लिखा हो यार इंसान की ऐसी टेक्निकल टेक्निकल चीजें आ रही हैं आज की डेट में कि इंसान को समझ में ही नहीं आ रहा कि कौन क्या बोल के चला जा रहा है। तो इतना तो कम से कम होना चाहिए कि उसको ये नहीं कि हर एक ias ऑफिसर पीछे से उसको बेसिकली पुश कर रहा है कि हाँ ये समझ लो और ये कर लो। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलता है एजुकेशन के साथ साथ में, मतलब एजुकेशन जो है वो कंपलसरी यहाँ पर कर देनी चाहिए। दूसरा फंडिंग जो है जो भी यहाँ पर मिल रही है वो सारी की सारी फंडिंग जो है इनकी वेबसाइट रहती है सबकी अलग अलग, उस वेबसाइट पर पब्लिश कर देना चाहिए यहाँ पर। ये चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये दो चीज अगर यहाँ पर चेंज कर दी तो काफी बड़ा चेंज आप लोगों को ग्राउंड लेवल पर यहां पर होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। हम लोग कहते हैं कि अगर कोई बच्चा चीटिंग करता हुआ पकड़ा गया, उस बच्चे को हम लोग क्या करेंगे, उम्र कैद की सजा दे देंगे। कोई पॉलिटिशियन अगर यहां पर इस तरीके से कोई हरकत करता हुआ पकड़ा गया, सबसे पहले तो जो ऑलरेडी क्रिमिनल एक्टिविटी के चार्ज के साथ में पॉलिटिशियन है उनके लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाकर सबसे पहले तो उनको वहां से निकालकर फेंको, क्योंकि एक क्रिमिनल माइंडसेट का इंसान जो है वो कानून बनाएगा तो किस तरीके से ग्राउंड लेवल पर वो इंप्लीमेंट करेगा उस कानून को, क्योंकि खुद वो उस चीज में संलिप्त है, ठीक है। वही बात होगी ना, महात्मा गांधी जी खुद गुड़ खा रहे हैं तो कैसे मना कर दे सामने वाले बच्चे को मीठा खाने से, तो पहले मैं छोड़ दूं ना तब बोलूंगा ना तुमको मीठा मत खाना, तो वो वाली चीज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो होनी चाहिए मेरे हिसाब से, तो बाकी आप लोग बताइए होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, आप लोग समझदार हो। एजुकेशन वाला तो कम से कम पियोन के लिए भी दसवीं पास आप लोग मांगते हो यार, ठीक है। कानून बनाने वाले को एटलीस्ट ग्रेजुएट नहीं होना चाहिए, तो ये आप लोग सोचो जैसा भी होना चाहिए। बाकी जो भी है <laughs> राय है, मानो ना मानो, पैसा आपकी चल रही है चीजें। चलिए आगे चलते हैं। इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है दोस्तों, पीआईबी के अंदर में पब्लिश किया गया। देखो यहां पर कई बार ये चीज देखने को मिलती है कि पीआईबी में पब्लिश किया गया, indian express में पब्लिश किया गया, ना तो कोई न्यूज़पेपर पीछे ना ही कोई यहां पर आप लोग आगे पीछे देखने को मिलेगा। यही आर्टिकल एक बच्चे ने मुझे बताया कि सर मैं पहले आपकी करंट अफेयर की वीडियो देखता हूं, फिर कई सारी मैं टॉपिक्स की भी वीडियो इधर उधर देख लेता हूं, ठीक है। इतना टाइम है आप लोगों के पास में रियलिटी में कि आप लोग यहां पर देखने के बाद भी आप लोग कहीं और भी जाकर जो है मुंह मारते हो, तो यहां पर आप लोगों को लगता है कि इतना टाइम आप लोगों के पास में है और इसकी रिक्वायरमेंट भी है आप लोगों को, क्योंकि जो आर्टिकल हो सकता है किसी न्यूज़पेपर में आज पब्लिश हुआ हो, ठीक है, हो सकता है वो आर्टिकल अगले दिन जो है पब्लिश हो जाए, या फिर हो सकता है कि एक आध दिन में आप लोगों को वो उसके ऊपर Editorial आ जाए। एक चीज पकड़ लो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहीं पे चिपक कर आप लोग बस यहीं से ही पढ़ लो, आप लोगों को जहां भी मन करता है आप लोग वहां से पढ़ लो, पर लेकिन एटलीस्ट एक जगह टिक कर पढ़ लो। यानी लक्ष्मीकांत किताब पढ़ लो बस उठा के, उसके बाद में करंट अफेयर पढ़ लो, उसके बाद में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, ये काम हो जाएगा पूरा, ठीक है। पर लेकिन आप लोग क्या करते हो, आप लोग लक्ष्मीकांत नहीं पढ़ेंगे, चार किताब पॉलिटी की आप लोगों की टेबल पर देखने को मिलेगी। और ये बात ध्यान रखना, जितनी ज्यादा लाइब्रेरी बनाओगे कभी कुछ नहीं होने वाला है, बस इधर उधर करते रहोगे। आप लोगों को कम से कम फोकस देना है बेसिकली लेक्चर के ऊपर में, ज्यादा से ज्यादा फोकस देना है अपनी सेल्फ स्टडी के ऊपर में। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। ये सारी की सारी जो चीजें होती है ना, कहीं ना कहीं एक इंसान की जो आदत होती है कि वो ये कर रहा है मैं भी ये कर लेता हूं, अपने ऊपर ट्रस्ट करो थोड़ा सा, और जो सामने इंसान है उसके ऊपर ट्रस्ट करो थोड़ा सा, वो भी कुछ ना कुछ कर ही रहा होगा ना, इतने दिनों से यहाँ पर एक तरीके की चीजें कर रहा है। अगर एक आर्टिकल आज कवर हुआ है तो वो आर्टिकल कल कवर हो जाएगा, परसों कवर हो जाएगा, पर आर्टिकल कोई छूटेगा नहीं, ठीक है। तो ये चीज की आप लोगों को मैं गारंटी देता हूं। आर्टिकल आगे पीछे हो सकता है, आज नहीं हुआ कल हो गया, कोई रीजन आ गया, कोई बड़ा आर्टिकल डिस्कस कर दिया, नहीं तो संडे में कवर हो जाए। तो इतना आप लोग चीजों को लेकर चला करो, बस थोड़ा सा एक जगह चीजों को बैठकर उनको समझने की कोशिश करो, एक जगह से कवर कर लोगे तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। अब ये कहीं से कर लो वो आप लोग डिसाइड कर लो, टाइम को बेसिकली ऐसा मत सोचो कि फ्री का है और उसको बर्बाद करते रहो, ओके। आगे बात करते हैं डिफेंस एक्वाइजिशन काउंसिल के बारे में। डीएसी ये इतनी पावरफुल बॉडी है जिसकी कुछ हद नहीं है। देश के अंदर में कुछ भी अगर होना है डिफेंस के मामले में, ये बॉडी आप लोगों को काम करती नजर आएगी।
फॉर्मेशन दोस्तों इसका किया गया था हमारे देश के अंदर में, जब यहां पर 2001 के अंदर में इसको बेसिकली हम लोगों ने बोला था कि अपने देश की नेशनल सिक्योरिटी को रिफॉर्म करेंगे। क्यों? क्योंकि कारगिल वॉर हुई थी 1999 की, उसके बाद में लगा कि कुछ करना चाहिए, तो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर के द्वारा रिकमेंड किया गया कि एक ऐसी बेसिकली एक्वाइजेशन एक सिस्टम बनाओ आप लोग यहां पर जो कि चीजों को यहां पर सुधार सके। ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि डायरेक्ट डिफेंस मिनिस्टर इसके हेड बनाए गए हैं, ठीक है। और मेंबर कौन होते हैं, देखो कितने खतरनाक लेवल के, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ इसके मेंबर हैं, ठीक है। इसी के साथ में चीफ जो है हमारे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के, वो आप लोग मेंबर देखने को मिलेंगे। पूरा फोकस ये है कि कैसे हम लोग अपने देश के अंदर में चीजों को प्रोक्योर कर सकते हैं, कहां कहां से क्या क्या खरीद सकते हैं और जो जो हम लोगों ने खरीद लिया है उसका कैसे इफेक्टिवली हम लोग यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। ये पूरा फोकस आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये बॉडी है जिसके बारे में आप लोग याद रखना। और क्वेश्चन भी कैसे बनेंगे, क्वेश्चन आप लोग यहां पर देखो, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, चलो देखता हूं कौन से आंसर देता है। डीएससी के बारे में स्टेटमेंट बताइए, ऐसे इस क्वेश्चन दबा के पूछे गए अब की बार यूपीएससी ने, ठीक है। तो पहली बार डेमो दे दिया था, अब की बार आप लोगों को पूरा उसने वो कर दिया काम, ठीक है। तो only one, only two, all three या फिर नन ऑफ द अबो। देखो कुछ ऐसे इंसिडेंट होते हैं देश के अंदर में, कुछ ऐसे इवेंट होते हैं देश के अंदर में जिनके ईयर एटलीस्ट आप लोगों को याद होना चाहिए। क्यों बोल रहे हैं ऐसा? अगर कारगिल वॉर का साल भी आप लोगों को याद नहीं है यहां पर तो फिर तो यार मतलब ये तो फिर गलत बात है, ठीक है। तो मैंने अभी आप लोगों को बताया कारगिल वॉर कब हुई थी, वो 1999 में आप लोगों को देखने को मिली थी। तो ये स्टेटमेंट यहां पर आप लोग गलत देखने को मिलेगी, आधी स्टेटमेंट बल्कि सही है यहां पर। और यूपीएससी ऐसे आप लोगों के साथ में गेम खेलती है, आधी स्टेटमेंट सही देती है। जैसे आरबीआई के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, कि आरबीआई का गवर्नर के बारे में बात कर दी, पूरी स्टेटमेंट ने बोला कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, सारी स्टेटमेंट सही दे रखी है पर आगे कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट बोल दिया। तो ये आप लोग समझा करें यहां से। तो आंसर आप लोगों को यहां पर बी देखने को मिलेगा। और ये क्वेश्चन जो होते हैं ना, आप लोग इनका रिविजन भी कर सकते हैं। मैं आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, आप लोगों ने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए यहाँ पर क्लास के अंदर में, आप लोग फिर यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन के साथ में क्विज होता है शाम को एप्लीकेशन के ऊपर में, वहां पर आप लोग उनका रिवीजन कर सकते हो। इसके बाद में फिर वीकली क्विज होता है आप लोगों का 50 क्वेश्चन का, जो कि सैटरडे में होता है, उसमें आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। और फिर आप लोगों के लिए एक और एक टेस्ट स्टार्ट कर दिया जो कि संडे में देखने को मिलेगा, फुल आप लोगों को सौ नंबर, सौ नंबर का बेसिकली, सॉरी दो सौ नंबर का सौ क्वेश्चन का, फिर वहां पर प्रैक्टिस होगी। इतनी बार अगर किसी क्वेश्चन को प्रैक्टिस देकर आप लोग जाओगे, एग्जाम में बैठोगे, आप लोगों को लगता है किसी के आप लोग पीछे रह जाओगे। तो इसलिए चीजों को सही से लेकर चलो, तो हारने नहीं दूंगा, इस बात की गारंटी दे रहा हूं, पर थोड़ा सा ट्रस्ट रखकर आप भी चीजों को लेकर चलो, ठीक है। तो ये बातें हैं। आइए अब चलते हैं यहां पर नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल जो है ये कोड है एलिमेंटेरियस कमीशन के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं। ये एलिमेंटेरियस कमीशन आप लोगों से कई बार पूछा गया है। हमारे देश की बड़ाई क्यों कर रहे हैं लोग? हमारे देश की बड़ाई इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने काफी अच्छे से काम किया है अपने देश के अंदर में। अगर फूड सिक्योरिटी को लेकर आप लोग यहां पर बात करते हैं तो इसके चलते हमारा एप्रिसिएशन इनके द्वारा किया गया है और ये इसी के लिए है। कोड ऑफ एलिमेंटेरियस कमीशन जो है ये एक इंटरनेशनल फूड सेफ्टी और क्वालिटी स्टैंडर्ड को मेंटेन रखने के लिए एक बॉडी बनाई गई थी। ये क्रिएट किया गया था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यहां पर और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मिलकर यहां पर, ठीक है। याद रखना डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है यहां पर 1963 में। क्वेश्चन ये पूछा गया था स्टेटमेंट देकर कि किन दो ऑर्गेनाइजेशन को मिलाकर ये बेसिकली पर्टिकुलर बॉडी बनाई गई थी, किन दो ऑर्गेनाइजेशन ने।
तो क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन आना यहां पर नहीं है। ऑब्जेक्टिव क्या है, सीधा सीधा यार, या हेल्थ के बारे में बात करें ना, खाने के बारे में बात करें तो कॉमन सेंस वाला ऑब्जेक्टिव है, कोई बोलने वाली बात ही नहीं है। W H O and food and agriculture organisation के द्वारा, ठीक है। मेंबर 189 है यहाँ पर, और आप लोगों को इंडिया भी इसका मेंबर देखने को मिलेगा। कमीशन जो है वो रेगुलर सेशन आप लोगों को ईयरली देखने को मिलते हैं, ठीक है। नॉर्मली ऑल्टरनेटिवली जेनेवा और रोम के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज है, और करंटली ये किसके ऊपर बात कर रहे हैं, ये दो चीजों के ऊपर बात कर रहे हैं। ये दो चीजें हैं जिनको आप लोग यहां पर याद भी रख सकते हैं। एक का नाम है सोरगम और दूसरे का नाम है मिलेट्स। आप लोगों ने देखना हमारे देश के अंदर में अभी मिलेट्स को लेकर हम लोगों ने कितना काम किया है, तो उसके लिए भी यहां पर अप्रिसिएशन आप लोगों को मेनली यहां पर देखने को मिल रहा है। हमारे देश ने मिलेट्स को भी अभी यहां पर क्या किया, इंटरनेशनल लेवल पर हम लोगों ने काफी अप्रिशिएट किया। तो इसके लिए आप लोग समझ सकते हैं कि कोड ऑफ एलिमेंटेरियस कमीशन किसके लिए, डायरेक्ट क्वेश्चन बना। Food standard, solar energy, internet जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स या फिर नैनो टेक्नोलॉजी। सुनने में जब मैंने पहली बार ये क्वेश्चन पढ़ा था ना, जब मैंने upsc का पेपर उठाकर देखा था, मुझे ये लगा यार टेक्निकल सा लग रहा है कुछ, <laughs> ठीक है ना, मुझे ये लग रहा था <laughs> या तो ये इंटरनेट के बारे में होगा या नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में होगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को नहीं पता होता है तो फिर आप लोगों को ये चीजें देखने को मिलती है, ओके। तो ये चीज आप लोग यहां पर याद रखना, बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, तो कोई कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, ओके। तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के सामने, पर ऐसा नहीं है एक क्वेश्चन और दूंगा, ठीक है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, इसके बारे में आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को देना है। देखता हूं कौन सही आंसर देता है, ठीक है। तो यहां पर ये अप्रूव किया गया फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा डिक्लेयर किया 2023 में, और यहां पर ये अडॉप्ट किया गया यूएन रिजोल्यूशन के द्वारा, सपोर्ट किया गया मोर देन 1/3 मेंबर के द्वारा। तो सही आंसर आप लोगों को यहां पर क्या देखने को मिलता है, आप लोग यहां पर ये बताइए, ठीक है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहां पर सही है, देखता हूं कौन इसका सही आंसर देता है, ठीक है। सही आंसर जब आप लोग यहां पर देखोगे तो आप लोगों के सामने है यूनाइटेड नेशन के द्वारा यहां पर ये 17 नेशन के द्वारा यहां पर ये किया गया, नो कि ओनली 1/3 के द्वारा, ठीक है। तो आधे से भी ज्यादा लोगों के द्वारा सपोर्ट किया गया। और किस लिए हम लोग इसको लेकर चल रहे हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है अगर हम लोग बात करें, खासकर जब हम लोग बात करते हैं बेसिक इसके बारे में, मोटा अनाज के बारे में। आप लोग देखो अभी मौसम आ रखा है, साग रोटी आप लोग चपका सकते हो बहुत अच्छे से, तो उसके लिए आप लोग यहाँ पर इसको लेकर चल सकते हो, ठीक है। तो साग रोटी वगैरह का तो मौसम भी है, तो आप लोग बोल सकते हो, तो बेसिक है, इसको आप लोग एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर यहाँ पर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यहाँ पर, ये बात कर रहे हैं अमेजन के बारे में। अमेजन ने साइन किया है, आंसर बता दिया क्या मैंने, एक सेकेंड, आंसर नहीं बताया मैंने, कहां गया आंसर, इसका आप लोगों को बी देखने को मिलेगा, ठीक है। टू स्टेटमेंट करेक्ट है और थर्ड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर इनकरेक्ट हो गई, ओके। तो ये चीज आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। नेक्स्ट जो मैंने आप लोगों से बात करनी थी वो बात करनी थी अमेजन के साथ में, और अमेजन जो है वो मिलकर काम कर रही है स्पेस एक्स के साथ में, और दोनों की दोनों प्राइवेट कंपनी है, और ये क्या कर रही है, फोल्कन 9 लॉन्च कर रही है यहां पर for the Kuiper state, Kuiper satellite. तो यहां से इंपॉर्टेंट क्या चीज आप लोगों को समझ में आती है, बेसिक इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों आप लोगों को यहां पर ये देखने को मिलेगी कि आज की डेट में प्राइवेट कंपनी जो है वो नासा से भी अलग हटकर अपना काम कर रही है अपने देश के अंदर में। क्या हम लोग अपने देश के अंदर में ऐसा कुछ नहीं कर सकते? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो प्रोजेक्ट जो यहाँ पर के ऊपर है इसके बारे में याद रखिएगा, यहाँ पर लॉन्च करने वाले हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को, जिससे कि ग्राउंड इंफ्रास्ट्रक्चर को ध्यान रखा जा सके। सैटेलाइट यहाँ पर क्या करेगा, मेन पार्ट क्या यहाँ पर सैटेलाइट है, और इसी के साथ में कस्टमर टर्मिनल्स के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर। तो फोकस क्या किया जा रहा है कि लियो के अंदर में इसको यहाँ पर बेसिकली ले जाकर डाला जाए, लो अर्थ ऑर्बिट जिसको आप लोग बोलते हो, यानी कि पृथ्वी को ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पर ये कोशिश करेंगे। फिर आगे होता है मियो और जियो। तो लियो तो मैंने बता दिया लो अर्थ ऑर्बिट, मियो और जियो क्या है ये आप लोगों को बताना है। तो यहां पर आप लोग इसको समझ सकते हैं कि ये काम करने वाले हैं, तो अमेजन और स्पेसएक्स मिलकर यहां पर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए डायरेक्ट अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे कि प्रोजेक्ट के ऊपर जो है वो किससे रिलेटेड है यहां पर जो भी न्यूज में था, ठीक है, तो ये बेसिकली क्या करेगा, ये हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड कराएगा किस पर्टिकुलर एरिया के लिए, उन एरिया के लिए जहां पर इंटरनेट की सर्विस यहां पर पहुंच नहीं रही है। आप लोगों को पता है कि आज की डेट में इंटरनेट को लेकर काफी सारे प्रोजेक्ट लॉन्च करने की कोशिश की जा रही है, तो उनमें से ये भी एक प्रोजेक्ट आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा जो इंटरनेट के ऊपर काम करता हुआ यहां पर नजर आता है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर आप लोग यहां पर स्टार लगा सकते हैं, कोई कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में यहां पर नहीं होना चाहिए, ठीक है। कल को चल के क्वेश्चन पूछ सकते हैं इमीडिएटली आप लोगों से, तो इंटरनेट को यहां पर ये सही डायरेक्शन देने के लिए इनके द्वारा ये काम किया जा रहा है, ठीक है। आंसर क्या हो गया यहां पर, आंसर हो गया इसका हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड कराने के लिए। आंसर आप लोगों के सामने कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर अगर बात की जाए नेक्स्ट जो आप लोगों को यहां पर आर्टिकल जो देखने को मिल रहा है उसके बारे में आप लोगों से कई बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करें तो इसके हमारे फिर से हम लोगों को इसके लिए री इलेक्ट कर लिया गया है, ठीक है। तो यहां पर जो टर्म है वो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगी आगे हमारे लिए भी। तो डायरेक्ट क्वेश्चन क्या बन सकता है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो मैरीटाइम यानी कि समुद्र के बारे में बातें कर रही है, तो यूनाइटेड नेशन की रेस्पॉन्सिबल एजेंसी है जो कि स्टेब्लिश की गई थी यहां पर यूएन कॉन्फ्रेंस के द्वारा जिनेवा 1948 में, ठीक है। फर्स्ट मीटिंग हुई 1958 में। हेडक्वार्टर लंदन यूनाइटेड किंगडम के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा। 175 मेंबर है। इंडिया ने ज्वाइन किया था 1959 के अंदर में। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इन्वायरमेंट पर फोकस देना, सेफ और promote environmental friendly sound efficient ये सस्टेनेबल शिपिंग के बारे में बात करना, क्योंकि शिपिंग जो है वो कहीं ना कहीं आज के डेट में मैक्सिमम हमारा व्यापार जो होता है वो शिपिंग के थ्रू होता है, ठीक है। यहां पर क्या है कि मैरीटाइम सेफ्टी के बारे में बात करना, मैरीटाइम इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के बारे में बात करना, ये पांच कमिटीज के अंदर में लीगल कोई दिक्कत होती है तो उसको फिर डिस्कस करना, टेक्निकल क्या इशू आ रहे हैं और कैसे चीजों को फैसिलिटेट कर सकते हैं, ये इसके मेन आप लोगों को एरिया देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में समझ सकते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है कि एक लीगल स्टैंडर्ड सेटिंग अथॉरिटी है, सेफ्टी और परफॉर्मेंस के बारे में बात करती है शिपिंग, और स्पेशलाइज एजेंसी है यूएन के अंदर में। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोग ही बता दो, ओनली वन, ओनली टू या फिर नन ऑफ द अबव। सही आंसर क्या है ये आप लोग यहां पर बताइए इसका आंसर।
A B C F D, तो आंसर आप लोगों को इसका सी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, कोई भी डाउट यहां पर नहीं होना चाहिए। इसराइल के द्वारा बम्बार्डमेंट करनी स्टार्ट कर दी गाजा स्ट्रिप में। आप लोगों को पता है कि गाजा स्ट्रिप वाला एरिया जो था उसमें इन्होंने ये बोला था कि साउथ में चले जाओ, हम लोग कुछ नहीं करेंगे। अब सदन को बोल रहे हैं कि इवैक्यूएट कर दो, तो भाई साहब जाए तो वो जाए कहां? तो इनह्यूमन प्रैक्टिस यहां पर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहां पर मिलियन से भी ज्यादा लोग आप लोगों को देखने को मिलेगा दिक्कत में, पंद्रह हजार से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है अब तक का। तो सिचुएशन ये आप लोगों को देखने को मिल रही है। ये कह रहे हैं कि हम लोग बिल्कुल हमास को खत्म कर देंगे, तो कितना खत्म करेंगे वो देखने वाली बात है, क्योंकि पंद्रह हजार लोग जो मारे गए हैं ये हमास तो नहीं थे कम से कम। तो ये चीजें यहां पर सोचने वाली होगी, ठीक है। तो देखते हैं कि इन ह्यूमन जो प्रैक्टिस हो रही है तो कहां तक जाकर चीजें निकलती है, क्योंकि अब डिस्प्लेस अगर यहां से होंगे तो दस लाख के करीब लोग जो है, वन मिलियन लोग कहां जाएंगे, तो उसके बारे में बात की जा रही है। एक सौ पचास चाइनीज बोट जो है वो स्पोर्ट की गई यहां पर फिलीपीन के अंदर में। आप लोगों को याद होगा मैंने डिस्कस किया था कि फिलीपीन के अंदर में यहां पर पर्टिकुलर जो एरिया है उन्होंने यहां पर टेम्परेरी अपना बाढ़ बनाई थी, मेड टाइप की बनाई थी, इन्होंने वो हटा दी थी। तो उसके चलते चाइनीज जो है अब फिर से यहां पर ये हरकतें करते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं। तो इसके चलते फिर से ये रीजन जो है वो न्यूज में आ गया है, आप लोग समझ सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर बात करें जीडीपी जो है, अगर सॉरी बात की जा रही है यहां पर कि अगर बात करें कि एक तरीके से डिक्रीज होगी इंडियन जीडीपी एमिशन कितना, यहां पर अगर बात करें ये बात की जा रही है किससे दो हज़ार पांच से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक का, तो परसेंटेज में बताई जा रही है तैंतीस परसेंटेज में आप लोगों को देखने को मिलेगी गवर्नमेंट रिपोर्ट के द्वारा। The third national communication to the United Nation Framework Convention climate change, तो यहां पर मैक्सिमम जो कंट्री है वो भी यहां पर इसके ऊपर काम करने की कोशिश कर रही है और लगे हुए हैं आज की डेट में, ठीक है। तो एक अच्छा यहां पर कंट्री कमिट हो रही है यहां पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी को लेकर एक सौ चौंतीस कंट्री ने बात की है फूड एंड एग्रीकल्चर के बारे में, क्योंकि क्लाइमेट चेंज जो है वो फूड सिक्योरिटी के ऊपर में डायरेक्टली इंपैक्ट डालता हुआ आप लोगों को यहां पर नजर आ रहा है। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। जकार्ता के बारे में बात करें, इंडोनेशिया बेसिकली यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा मारापी वोल्केनो के बारे में बात की जा रही है। अगर इंडोनेशिया को आप लोग ध्यान से देखोगे तो ये आप लोग कहां पर नजर आएगा, ये आप लोगों को नजर आएगा पैसिफिक जो रिंग है बेसिकली सरकम पैसिफिक बेल्ट जो बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलती है, जिसको रिंग ऑफ फायर भी बोलते हैं। तो इसकी वजह से यहां पर वोल्केनो आना बड़ा ही ये एक तरीके से ईजी आप लोगों को देखने को मिलता है। तो इसका नाम याद रखेगा, यूपीएससी अलग अलग नाम चेंज करके पूछ लेती है, ठीक है। तो मारापी वोल्केनो कहां पर हुआ, इंडोनेशिया के अंदर में, ठीक है। और ये कहां पर पर्टिकुलर एरिया, ये वेस्ट सुमित्रा के अंदर में संडे को आप लोगों को देखने को मिला। वेनेजुएला के अंदर में पोल के बारे में बात करें तो ऑयल रिच कंट्री जो है यहां पर डिस्प्यूटेड है गुयाना के साथ में। तो वेनेजुएला भी एक ऐसा कंट्री आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा जो कि ऑयल को लेकर काफी ज्यादा न्यूज में रहता है। तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखेगा कि क्या क्या दिक्कतें यहां पर देखने को मिलती है। ये आज की वोकेबलरी है आप लोगों के सामने, इनको देखना। कुछ आर्टिकल बच गए हैं इक्का दुक्का, उनको कल कवर कर लेंगे, क्योंकि अभी जो है टाइम जो है वो आउट ऑफ द बॉक्स जाता हुआ नजर आ रहा है। और इससे पहले कि आप लोग जो हो मुझे उल्टी सीधी बातें बोलना स्टार्ट करो, मैं आप लोगों से विराम लूंगा, ठीक है। तो कौन कौन से आर्टिकल डिस्कस किए मैंने आप लोगों से, नोटा के बारे में डिस्कस किया, इलेक्शन के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया, नोटा के बारे में सारी बातें मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई एक एक करके। कुछ आर्टिकल्स भी थे इंपॉर्टेंट, उनका नाम आप लोग लिख दीजिए। और जैसे ही डिस्कशन कंप्लीट होगा आप लोगों को क्या करना है, क्या क्या आप लोगों ने सीखा है उसके बारे में वीडियो में कमेंट बॉक्स में आप लोगों को बताना है कि आज आप लोगों ने क्या क्या सीखा है, रिकॉल करना है एटलीस्ट कि कितने आर्टिकल आप लोगों को याद आ रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट डे भी हम लोगों ने डिस्कस किया इंडियन नेवी के बारे में, ठीक है, टीचर किस तरीके से एजुकेशन सिस्टम को इंप्रूव कर सकते हैं वो समझा, किस तरीके से वुमेन सोसाइटी में सेफ नहीं है, खासकर ये एनसीबीआर रिपोर्ट के बारे में भी हम लोगों ने जाना। ठीक है, हम लोगों ने बात की एडल्ट्री के बारे में, ये हम लोगों ने देखा अच्छे से। इसी के साथ में हम लोगों ने डिसेबल सेक्शन के बारे में बात की, सोसाइटी के अंदर में कहां कहां पर क्या क्या दिक्कतें देखने को मिलती है, किस तरीके से पॉलिटिक्स हमारे देश के अंदर में देखने को मिल रही है और पॉलिटिशियन कैसे होने चाहिए, उसके बारे में मैंने आप लोगों से बात की। ठीक है, किस तरीके से हमारे देश के अंदर में इलेक्शन है जो हम लोगों ने अभी देखे। पीआईबी की न्यूज डिफेंस एक्वाइजिशन काउंसिल के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात की। इसी के साथ में एलिमेंटेरियस कमीशन के बारे में हम लोगों ने बात की, काफी अच्छे से इसके बारे में समझा, कोई डाउट आप लोगों को यहाँ पर नहीं होना चाहिए इसको लेकर। क्वेश्चन बनते हैं तो फिर आप लोगों को पता होना चाहिए। साइक्लोन वाला एक टॉपिक आप लोगों का रह गया, वो कल कवर करेंगे। ठीक है, इसके बारे में पीपीटी तो थी पर लेकिन एक डैम वाला रह गया आप लोगों का, साइक्लोन और डैम वाले आर्टिकल जो है वो हम लोग कल देख लेंगे। ठीक है, अमेजन के बारे में बात की, यहाँ पर कहां पर लेने वाले हैं वो चीजें को लेकर चलने वाले हैं, उसके बारे में हम लोगों ने बात की यहाँ पर। ठीक है, साइक्लोन के बारे में सारी पीपीटी है, कल इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, वरना पीपीटी तो बना रखे थे, तो कल आर्टिकल इसको देख लें क्योंकि आज लेट हो जाएगा काफी वरना। ठीक है, फिर हम लोगों ने यहाँ पर बात की इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ठीक है, इसी के साथ में और भी इसराइल और चाइनीज ये सारी चीजें और चार न्यूज जो है छोटी छोटी देखिए यहाँ पर, रिंग ऑफ फायर और ये है वोकेबलरी। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन, और आप लोगों ने क्या क्या सीखा है तो आप लोग बताना। यूपीएससी की क्लासेस हैं यहाँ पर, ये आरओ की क्लासेस हैं और ये एसीआईओ की क्लासेस हैं बेसिकली आईबी वाले की, और एनसीईआरटी की भी क्लासेस देखने को मिलेगी। फीडबैक जरूर दिया करो, एप्लीकेशन डाउनलोड करके क्वेश्चन पोस्ट किए जाएंगे उनको आप लोग आंसर जरूर करना, और जो सीरियस हो वही इसको ज्वाइन करना, उसके अलावा कोई ज्वाइन मत करना, ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है। आज का डिस्कशन कैसा लगा और क्या फीडबैक आप लोग दोगे तो जरूर बताना, इसके चलते फिर चीजों को रखेंगे। ठीक है, सात से साढ़े आठ बजे तक चीजें, हाँ ठीक है, सात से साढ़े आठ बजे तक देख लेंगे। ठीक है, थोड़ा सा हो जाता है यार, कई सारे आर्टिकल होते हैं, एडिटोरियल इतने सारे कवर करने होते हैं, तो इसको आप लोग थोड़ा सा देखो। बाकी कोई भी दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा। वीडियो कंप्लीट होने के बाद में जरूर बता देना, ठीक है, जिससे कि चीजों को हम लोग इंप्रूव कर सकें। हाँ, मैंने बोल दिया सर को कि मैंने कहा सर हिंदी इंग्लिश वाले दोनों बच्चे हैं तो उनको थोड़ा सा देख के चलो, तो सर से बात हो गई, टेंशन मत लेना। ठीक है, बाकी जो भी दिक्कत होगी बताना, उनको हम लोग दूर करेंगे। अपने आपका फीडबैक जो है उससे चीजें काफी इंप्रूव होती हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं, तब तक अपना ध्यान रखिए। आज का फीडबैक क्या है और क्लास कंप्लीट होने के बाद में बताना कि आप लोग चीजों को कैसे लेकर चल रहे हो और कितना क्या क्या सीखा, और कोई मोटिवेशनल कोट हो तो कुमार क्लास कंप्लीट होने के बाद में जरूर बताना। कल के लिए एक्सट्रीमली सॉरी, पीडीएफ प्रोवाइड नहीं करा पाए, पर आज आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, और फिर यहां से आप लोगों को रेगुलर पीडीएफ मिलेगी। ठीक है, ये मैं प्रोमिस कर रहा हूं, क्योंकि कुछ और भी काम थे कई सारे, तो उसको लेकर थोड़ा सा बिजी था, कल बाहर भी जाना पड़ गया। ठीक है ना, तो उसके लिए आप लोग टेंशन मत लीजिए। ओके, एक्सट्रीमली सॉरी मैं बोल रहा हूँ ऑलरेडी कि इसीलिए मैं उस चीज़ों को देख रहा था कि मैंने कहा बोल दिया था पर लेकिन वो चीज़ें नहीं कर पाया, तो उसके लिए सॉरी यार। ठीक है, आज आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए आप लोग टेंशन मत लेना। ठीक है, चलिए फिर अपना ध्यान रखिए, अपनी सेहत का ध्यान रखिए। Love you all, take care, bye bye, see you tomorrow. तब तक एंजॉय करिए अपना, और टाइम से आना, क्योंकि टाइम पर आना भी बहुत बड़ी चीज होती है, तो टाइम से आ जाना है एटलीस्ट। ठीक है, फिर बाद में दिक्कत होती है वरना फिर आप लोगों के। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करता हूँ, नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ। बड़ों का नमस्ते।